इसमें चैप्टर देख रहे हैं 12 जो कि है फ़ाइल इनपुट आउटपुट। हम स्क्रीन पे डेटा दिखाते हैं, लेकिन कभी-कभी हम स्क्रीन के अलावा जो डेटा है उसको मेमोरी में भी रखना चाहते हैं। बहुत सारे काम ऐसे होते हैं। तो मेमोरी एक वॉलेटाइल है, एक नॉन वॉलेटाइल है। वॉलेटाइल मेमोरी का मतलब होता है रैम और कैश के बारे में बात हो रही है। यहाँ जो भी डेटा रखेंगे, पावर आप ऑफ करेंगे तो वो चला जाएगा। लेकिन जो डेटा आप परमानेंटली रखना चाहते हैं वो आप नॉन वॉलेटाइल मेमोरी में रखेंगे, जिसे हम डिस्क कहते हैं, जो हार्ड डिस्क, हार्ड ड्राइव आप अमूमन इस इन शब्दों से पुकारा जाता है। वहाँ पर जो हम डेटा रखेंगे उसको हम किस फॉर्म में रखेंगे? फ़ाइल फॉर्म में। तो जो मीडियम है डिस्क में रखने का, अगर आप विंडोज खोलें तो फाइल एक्सप्लोरर खोलें तो आपको दिखेगा अलग अलग फाइल्स अलग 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 फोल्डर के अंदर है। तो जो ये रखने की पद्धति है और जो इससे डेटा रीड करने की पद्धति है या जो तरीके हैं, वो इनपुट आउटपुट ऑपरेशन में हम देखने वाले हैं। डेटा ऑर्गेनाइजेशन, इनपुट आउटपुट शुरुआत करने से पहले हम देखें कि ऑर्गेनाइज कैसे होता है डेटा डिस्क में। इसको मैं फिगर के तौर पे बताऊँ तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। जैसे ये हमारा प्रोग्राम है, जो डेटा स्टोर होता है डिस्क में वो बाइनरी फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में होता है पहले तो ये समझ लीजिए, बाइनरी फॉर्म में होता है, लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से भी वेरी करता है। लेकिन इससे programming, हमारी जो programming है वो इफेक्ट नहीं करेगी। केवल हमको ये देखना है कि जो लाइब्रेरी functions हम यूज कर रहे हैं वो ऑपरेटिंग सिस्टम, क्योंकि सी के पास कुछ इनपुट आउटपुट तो है नहीं, वो ऑपरेटिंग सिस्टम की कैपेबिलिटी का इस्तेमाल करता है। तो कंपाइलर वेंडर की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आपके लाइब्रेरी functions को ऑपरेटिंग सिस्टम की मदद से अच्छे से इंप्लीमेंट कर सके। मेरा कहने का तात्पर्य ये हुआ कि हमारा ये प्रोग्राम है, हम सी लाइब्रेरी functions यूज करते हैं। अब ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है कि वो इस फंक्शन का यूज करते हुए किस तरीके से डिस्क में इनपुट करे और आउटपुट करे। फाइल ऑपरेशन, अलग अलग ऑपरेशन हो सकते हैं जब भी हम फाइल के साथ बात करते हैं, यानी कि हम रखना चाह रहे हैं फाइल को अपनी मेमोरी में और उससे एक्सट्रैक्ट भी करना चाह रहे हैं डेटा। तो एक नई फाइल हम क्रिएट कर सकते हैं, एग्जिस्टिंग फाइल को ओपन कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं फाइल को, राइट कर सकते हैं फाइल को, किसी स्पेसिफिक लोकेशन पे ले जा सकते हैं फाइल के। जैसे पूरी फाइल इतनी बड़ी है, हम इस पोजीशन पे आना चाहते हैं, यहाँ से शुरुआत नहीं करना चाहते, ऐसी क्लोज करना चाहते हैं फाइल को। तो हम क्या करते हैं कि एक प्रोग्राम लिखेंगे जिसमें हम फाइल को रीड करेंगे और कंटेंट उसके दिखाने की कोशिश करेंगे स्क्रीन पे। पहले ये देखिएगा कि ये क्या, पहले प्रोग्राम देख लेंगे, उसके बाद क्या-क्या करेगा वो हम लाइन बाय लाइन डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर एक हमने जैसे प्रोग्राम लिखते हैं, पहले हम एक कमेंट बना देते हैं, यहाँ पर S T D I O dot H हम इंक्लूड करते हैं। क्यों? क्योंकि जो एफ ओपन वगैरह है वो इसके अंदर डिफाइंड है। हमने क्या किया, फाइल कैपिटल में लिखा और यहाँ फाइल पॉइंटर लिया, कोई भी कैरेक्टर वेरिएबल यहाँ ले लिया। यहाँ पर हमने कहा एफ ओपन, ये डॉट सी फाइल है, ये हमने रीड मोड में ओपन किया। जैसे रीड मोड में ओपन किया, फाइल एफ पी यानी कि फाइल पॉइंटर को दिया, तो ये जहाँ भी फाइल होगी इसके पहले अक्षर को ये पॉइंट करने लग जाएगा। वाइल वन मतलब जब तक ट्रू है, आप क्या करिए, F get C, if file pointer की मदद से एक एक कंटेंट उठाइए, एक एक कैरेक्टर उठाते चले जाइए और सी एच में रखिए। अगर सी एच जो है एंड ऑफ फाइल पे मिल जाता है, मतलब आप एंड ऑफ फाइल पहुंच गए तो बाहर आ जाइए, नहीं तो अगर एंड ऑफ फाइल नहीं पहुंचे शुरुआत से हर एक कैरेक्टर को प्रिंट कर दीजिए। और फाइनली जो फाइल आपने खोल, खोली थी, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस फाइल को आप क्लोज भी करेंगे। तो अब अगर आप इसको रन करेंगे तो देखेंगे कि अगर P R one dot C आपने कोई एक प्रोग्राम, कोई सी फाइल बनाई हुई है तो वो आपको कंटेंट आपको स्क्रीन पे दिखाई देगा। अब बहुत ध्यान से इस प्रोग्राम को देखिएगा, मैं एक एक चीज इसमें बताऊंगा। ओपनिंग अ फाइल, एक फाइल को ओपन करने के लिए एक फाइल हम ओपन करेंगे तभी हम रीड राइट कर पाएंगे। इससे पहले कि रीड राइट करें हमको फाइल को ओपन करना पड़ेगा। तो हम उसके लिए एफ ओपन का फंक्शन यूज करेंगे। ये P R one dot C आपकी एक फाइल है, इसको हम रीड मोड में ओपन कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि हम केवल सी कंपाइलर को बताने, बताना चाहते हैं हम कि हम केवल रीड करेंगे कंटेंट को। ये आर जो है ये एक स्ट्रिंग है, कैरेक्टर नहीं है, इसीलिए इसको डबल कोट्स में दिया है। ध्यान रखिएगा, रीड मोड हमने किया है, सिंगल कोट में नहीं दिया। एक आपको आर ही दिख रहा होगा, एक कैरेक्टर बोलना चाहिए इसको, लेकिन ये कैरेक्टर नहीं है, स्ट्रिंग है, इसलिए डबल कोट्स लगाए गए हैं। जो एफ ओपन ये तीन काम करता है। जब आप, अगर आप रीड ओपन में करते हैं, रीड मोड में ओपन करते हैं, पहले ये सर्च करेगा कि वो फाइल जो आप ओपन करना चाहते हैं वो है कि नहीं। फिर वो क्या करेगा कि जो फाइल है डिस्क से उठा के वो मेमोरी में डालेगा, यानी कि रैम में, रैम या रैम के जो भी कंटेंट है या बफर में डालेगा। उसके बाद वो कैरेक्टर पॉइंटर जो एफ, जो आपने एफपी लिया उसको पहले कैरेक्टर जो भी बफर का जो है जहां हमने उठा के रख दिया उसके पहले कैरेक्टर को पॉइंट करने लग जाएगा, एफपी आपका बना देगा। अब बफर हमें क्यों चाहिए? पूरी की पूरी फाइल अगर मान लीजिए आपकी, आपको रीड करनी है, कितना इनएफिशिएंट हो जाएगा कि हम हर एक बार डिस्क में जाएं, और क्योंकि यहां पर एक एक कैरेक्टर पढ़ा जा रहा है, अगर मान लीजिए हम एक एक कैरेक्टर पढ़ना चाह रहे हैं, एक कैरेक्टर के लिए हम डिस्क में जाएं, फिर रीड करें, फिर लेके आए, फिर रीड करें, फिर लेके आए, कितना इनएफिशिएंट हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, ये हमारे पास ये पूरी बड़ी फाइल है, उसका एक चंक या एक बफर, एक पार्ट लेके आ जाएंगे और उसको अपने मेमोरी के बफर में रख के फिर उसको रीड करना शुरू करेंगे। ऐसा हम करते हैं। तो अगर मैं कोई एक डिस्क के बारे में बात कर रहा हूं, जैसे आपका ये P R one dot C है, यहाँ पर ये कंटेंट है, तो आप इस बफर में क्या करेंगे कि यहाँ पर एक अपना पार्ट, ये पूरा का पूरा बफर है आपका, और उसमें से क्या करेंगे एफ पी, ये क्योंकि यहाँ पॉइंट कर रहा है, और जितने इसको चाहिए उतना आपने दे दिया। उसके बाद धीरे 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 इसको रीड करना शुरू करेंगे। और ये राइटिंग के लिए भी है, अगर आप रीड करने में इतनी सतर्कता बरस, बरत रहे हैं तो राइट करने के लिए भी कुछ ऐसे ही करना पड़ेगा, क्योंकि इनएफिशिएंसी नहीं चाहिए, क्योंकि फाइल रीडिंग फाइल राइटिंग जो होती है ये थोड़ा लंबा काम है, ये काम जो है इसमें समय बहुत ज्यादा लग जाता है। तो उसको इनएफिशिएंसी को एफिशिएंट बनाने के लिए आप अगर राइट करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, अगर रीड हो चुका, राइट हो चुका, पहले मैं आपको इसके राइट के बारे में बात करूंगा, बस ये ध्यान रखिए कि इनएफिशिएंसी नहीं होनी चाहिए उसके बारे में, क्योंकि फाइल राइट मोड में भी हम बहुत तफसील से डिस्कस करेंगे। फिर हम क्या करेंगे कि ये एफ ओपन हमने किया, तो हमने क्या किया कि एक स्ट्रक्चर है जो फाइल एफ I L E, हमने एफ ओपन करके जो भी गैदर किया इंफॉर्मेशन वो इस स्ट्रक्चर में डाल दिया। फाइल इज अ स्ट्रक्चर, ध्यान रखिएगा। तो फाइल ये जो एफ ओपन है, मैं अभी यहाँ दिखाता हूं आपको कि एफ एफ़ ओपन से क्या होगा? ये एफ़ ओपन जो है, यहाँ पर अगर एफ़ ओपन लिखते हैं हम, इसके अंदर भी क्या है, बाद में बात करेंगे। यहाँ जो इसने रिटर्न किया ना, ये एफ़ पी पे किया पॉइंटर, और ये एफ़ पी पॉइंटर क्या था? फ़ाइल। ये और ये हम कह रहे हैं एक स्ट्रक्चर है, तो यहाँ पर ही आएगा। इस तरीके से ये रिटर्न करेगा एड्रेस को। बना हुआ है फ़ाइल से, इस फ़ाइल से। ये फ़ाइल एक स्ट्रक्चर है जो आपको stdio.h इस हेडर फ़ाइल में मिलेगा। Std का है स्टैंडर्ड, आई मतलब इनपुट, ये है आउटपुट, ये हेडर फ़ाइल है। इसीलिए हैश इंक्लूड करना stdio.h को बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। रीडिंग फ्रॉम अ फ़ाइल, एक बार आपने फ़ाइल को ओपन कर लिया रीडिंग के, अगर आप F M F open use करते हैं रीडिंग के लिए आपने ओपन कर लिया, तो आपको करना क्या है, अब इस फ़ाइल के कंटेंट को पढ़ना है, यानी कि एक फ़ाइल का एक चंक उठाना है, पार्ट उठाना है और वो बफर में लाना है। उसके बाद वो पॉइंटर जो पहले कैरेक्टर को पॉइंट कर रहा होगा वहाँ से पढ़ना शुरू करना है। तो जो पॉइंटर है वो है आपका है एफ़ पी, जो पॉइंट कर रहा है पहले एलिमेंट को। अगर आपको रीड करना है इस फ़ाइल कंटेंट को मेमोरी से, या फिर जहाँ भी आपने, क्योंकि अल्टीमेटली तो आपको एक कैरेक्टर बाय कैरेक्टर रीड करना है या एक चंक रीड करना है, वो मैं आपको बताऊँगा कि चंक भी रीड कर सकते हैं हम, मतलब एक पार्ट भी रीड कर सकते हैं और बीच में भी पहुँच सकते हैं। तो अब फ़िलहाल अगर हम एफ़ गेट सी की बात करें और एफ़ पी से पढ़ रहे हैं तो एक एक कैरेक्टर पढ़ रहे हैं और वो सी एच किसी में डाल रहे हैं। तो एफ़ गेट सी क्या करता है, ये रीड करता है कैरेक्टर को, जो भी जो भी आपका एफ़ पी का करंट पोजीशन है। उसके बाद एफ़ गेट सी करते ही अपने आप बढ़ा देता है, एक करके आगे बढ़ा देगा। तो अगली बार जब रीड होगा तो नेक्स्ट कैरेक्टर रीड होगा, ऐसे चलता चला जाएगा। जो एफ़ गेट सी है वो हमने अगर एक एक करके हमको सारी एंड ऑफ़ फ़ाइल तक पढ़ना है तो हम ये कर सकते हैं कि एक वाइल का इंडेफिनेट लूप बना ले। अब इंडेफिनेट लूप है तो हम क्या करेंगे, एंड ऑफ़ फ़ाइल, अगर एफ़ गेट सी करते करते हमें कैरेक्टर जो है वो एंड ऑफ़ फ़ाइल मिल गया तो हम बाहर निकलना चाहते हैं, तो एफ़ गेट सी में चेक कराते रहेंगे कि एंड ऑफ़ फ़ाइल आता है तो बाहर निकल आएँगे। तो आप देखिए एक स्पेशल कैरेक्टर है जिसका है एस की, एस की वैल्यू है 26, ये बताता है ईओएफ। ध्यान रखिएगा एंड ऑफ़ फ़ाइल का एस की कैरेक्टर 26, इस 26 से आपको पता चलेगा कि आपको बाहर आ जाना है। तो इस कैरेक्टर अगर एंड ऑफ़ फ़ाइल है, ये ये एंड ऑफ़ फ़ाइल बताता है कि आप जैसे आप ये पेज देख पा रहे हैं, तो ये जो ये अगर मैं जहाँ पॉइंट कर रहा हूँ ना, ये एंड ऑफ़ फ़ाइल होगी। जब रीड करेंगे आप फ़ाइल से, और मान लीजिए आप एक एक कैरेक्टर एफ़ गेट सी किससे कर रहे हैं, क्योंकि एफ़ मतलब होता है फ़ाइल, गेट और सी मतलब कैरेक्टर, तो एफ़ गेट सी आप एक एक करके कैरेक्टर ले रहे हैं। तो जैसे एंड ऑफ़ फ़ाइल मिलेगा, जैसे मैंने आपको बताया कि एंड ऑफ़ फ़ाइल मतलब 26 कैरेक्टर, तो जैसे ये कैरेक्टर रिटर्न करेगा जो एंड ऑफ़ फ़ाइल होगा, बेसिकली ये मैक्रो है end of file, end of end of file एक मैक्रो है, लेकिन हम ईओएफ डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। ये भी S T D I O dot H में दिया हुआ है। एफ़ गेट सी की जगह आप मैक्रो गेट सी भी यूज कर सकते हैं, इसका भी सेम इफ़ेक्ट आएगा। हम एक एक करके रीड कर रहे हैं कैरेक्टर को फ़ाइल से जब तक हम अंत तक ना चला जाए, यही मतलब है ईओएफ का। आप दिखाना चाहते हैं नहीं दिखाना चाहते हैं स्क्रीन पे आपके ऊपर है, लेकिन रीड हम कहाँ से कर रहे हैं, फ़ाइल से कर रहे हैं। जैसे ही आप लूप से बाहर आ जाएँगे तो हम फ़ाइल को बंद कर अब अगर हम फ़ाइल ओपन करना चाहते हैं तो कुछ ट्रबल आ सकती है, कुछ दिक्कतें भी आ सकती है। जैसे फ़ाइल एग्जिस्ट ही नहीं कर रही है। अगर हम एक ऐसी फ़ाइल को ओपन करने की कोशिश कर रहे हैं एफ़ ओपन से तो फ़ाइल ओपन ही नहीं हो रही है। अगर हम रीड ओपन से कर रहे हैं, ये हो सकता है कि वो जो डिस्क, वो जो फ़ाइल है उसका नाम गलत दिया हो। हो सकता है वो फ़ाइल एग्जिस्ट ही नहीं कर, करती हो राइट इसी तरीके से अगर आप राइट के लिए ओपन किया आपने तो हो सकता है कि आप राइट करने की कोशिश करें और आपके डिस्क में इतनी जगह ही नहीं ना हो, आप राइट कैसे करेंगे? हो सकता है कि जो डिस्क है आपकी प्रोटेक्टेड हो, रीड ओनली हो। तो अल्टीमेटली बात यह हुई कि जब हम फ़ाइल के साथ डील करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार सक्सेसफुल ऑपरेशन हो जाए, तो आपको चेक करना पड़ता है कि कहीं ऑपरेशन फेल तो नहीं हो गया। तो एफ़ ओपन फ़ंक्शन ये रिटर्न करता है नल। ध्यान रखिएगा, ये भी हमारा stdio.h में डिफाइंड है, जिसे हम हैश डिफाइन नल ज़ीरो, अगर आप ये फ़ाइल डॉट एच खोलेंगे तो आपको ये दिखाई देगा, तो वहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है। तो ये जो कुछ दिक्कतें आ सकती हैं उनको हैंडल कैसे करना है। जैसे आपने कहा stdio.h hash include, यहाँ पर आपने एक ये स्ट्रक्चर है, बेसिकली फ़ाइल पॉइंटर बनाया और इस pr1.c को रीड मोड में ओपन करके एफ़ ओपन से आप एफपी पॉइंटर पे दे दिया। अगर ये एफपी नल आता है, यानी कि ये जीरो आता है, देखिए मैक्रो ही तो है, अगर बाई चांस एफपी में कुछ नहीं आता है, नल आता है, तो आप सीधे बताइए कि देखिए साहब हम फ़ाइल को ओपन नहीं कर पाएँगे और प्रोग्राम से बाहर निकल जाएँगे। क्लोज करना फ़ाइल को। अब आपका जब काम खत्म हो गया, आपने जो भी करना था कर दिया, उसके बाद आपको फ़ाइल क्लोज करनी है क्योंकि आपने ओपन कर रखी है, तो एफ़ क्लोज करना पड़ेगा। उसके लिए आपको सीधा एफ़ क्लोज लिखना पड़ता है, ब्रैकेट में आप एफपी या जो भी फ़ाइल पॉइंटर यूज करेंगे वो आपका यहाँ पर डालना पड़ेगा। अब एक बार आपने फ़ाइल क्लोज कर दी तो अब अगर आप गेट सी वगैरह लगाते हैं तब तक तो काम नहीं करेगा, क्योंकि क्या आपने फ़ाइल तो क्लोज कर दी, तो उसके लिए आपको फ़ाइल को एक बार और खोलना पड़ेगा, राइट। ध्यान रखिए कि जब हम फ़ाइल को क्लोज करते हैं तो हमको एफपी की जरूरत पड़ती है, हम केवल ये पॉइंटर हटा देते हैं, हम फ़ाइल, हमें फ़ाइल का नाम की जरूरत ही नहीं पड़ी, ओके। और जो ये एफपी जिस जो पॉइंट कर रहा था वो जो बफर होगा वो भी मेमोरी से रिलीज हो जाता है, वो भी मेमोरी से हट जाता है। अब किसी प्रोग्राम को अगर आप किसी प्रोग्राम में फ़ाइल को रीड करें और ओपन करना चाहे फ़ाइल को कि हम चलिए इस फ़ाइल को ओपन करते हैं, उसमें कैरेक्टर राइट कर लेते हैं, तो एक और कैरेक्टर राइट करेंगे उसके लिए साथ भी एक बफर जुड़ जाता है। तो हम जब कैरेक्टर लिखना चाहते हैं तो हम यूज करेंगे F put C, F get C से कैरेक्टर लेते हैं, एफ़ पुट सी से कैरेक्टर रखते हैं फ़ाइल में, और ये आप बफर में भी रख सकते हैं। तो जब हम क्लोज करेंगे फ़ाइल को, जैसे मैंने कहा कि हम हमारा काम खत्म हो गया, हम फ़ाइल को क्लोज करना चाहते हैं, तो क्या-क्या ऑपरेशन होते हैं। सबसे पहले जो कैरेक्टर जो बफर में होंगे वो फ़ाइल में लिख दिए जाएँगे जो डिस्क पे है। जो फ़ाइल का एंड है वो उसके उसके लास्ट में अपने आप एस्की कैरेक्टर 26 ये डाल दिया जाएगा ताकि एंड ऑफ फ़ाइल मिल जाए या बन जाए। जो जो बफर है वो मेमोरी से बिल्कुल हटा दिया जाएगा। तो आप देखिए कि बहुत पॉसिबिलिटी है कि जो बफर है वो भर जाए। इसका क्या होगा कि अगर आपने बफर भर दिया तो आपको वो चीज कंटेंट जो है वो किसमें रखनी पड़ेगी, बफर भर जाएगा तो आपको जो स्पिल हो रहा होगा उसको कहीं ना कहीं लिख, लिखना पड़ेगा। तो ये लाइब्रेरी फ़ंक्शन द्वारा ये सारा काम होता है। ये जो स्पिलिंग ओवर का काम, जो बफर अगर बढ़ रहा है, ये सब काम आपका बफर मैनेजमेंट कहते हैं इसको, लाइब्रेरी functions करते हैं। अब काउंट करना है आपको कैरेक्टर, टैब और स्पेसेस। ये कैरेक्टर, टैब, स्पेसेस आपके, आप इसको अगर देखें तो ये स्क्रीन पे दिखते नहीं है, है ना, ये खाली होते हैं, इसलिए इनको ब्लैंक स्पेसेस कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्लैंक स्पेस। तो अगर आप इनपुट आउटपुट करना जान गए हैं, कैसे हम एफ ओपन करके रीड करेंगे या एफ ओपन करके राइट करेंगे, हमें क्या क्या करना पड़ता है, तो क्या हम ऐसा प्रोग्राम लिख सकते हैं जिससे कैरेक्टर, स्पेसेस, टैब या न्यू लाइन हम गिन गिनती कर सके। तो आप देखिए हमको काउंट करना है कैर, स्पेस, टैब और न्यू लाइन, यानी कि हमको सारे ब्लैंक स्पेसेस कंप्यूट करने हैं, नंबर ऑफ कितने आ गए इसमें। जैसे आप देखिए यहाँ से हम शुरू करेंगे, ये आपका एक स्पेस आ गया, ये स्पेस आ गया, यहाँ पर आपका एंटर होगा तभी आप इस लाइन पे आए, हो सकता है कहीं बीच में टैब हो, ये सब चीजें हमको देखनी है। तो हम क्या करते हैं, एक फाइल पॉइंटर बनाते हैं, एक वेरिएबल ले लेते हैं, और क्योंकि हमें ये सब गिनने हैं, कितने स्पेसेस है, कितना टैब है, कितने न्यू लाइन है, तो यहाँ पर हम अलग अलग वेरिएबल ले लेंगे और ये सब काउंटिंग वेरिएबल होंगे। हम इनको प्लस प्लस करेंगे ताकि जैसे एक कैरेक्टर मिल गया हम क्या नंबर ऑफ ये एनओसी प्लस प्लस कर देंगे, जैसे टैब मिलेगा तो एनओबी प्लस प्लस कर देंगे। तो हम क्या कर रहे हैं, एफ ओपन करके हम P R one dot C ये हमने ओपन कर दिया रीड मोड में। जब तक हम अंत तक चलते रहेंगे, इनडेफिनेट लूप बना देते हैं, हर बार इस फाइल पॉइंटर के तहत एफ गेट सी करके कैरेक्टर एक एक उठाते रहेंगे फाइल में, और जब अगर हमें एंड ऑफ फाइल मिल जाएगा तो हम बाहर आ जाएंगे। अब देखिएगा जैसे कैरेक्टर मिला हम एनओसी प्लस प्लस कर देंगे, नंबर ऑफ कैरेक्टर, क्योंकि नंबर ऑफ कैरेक्टर भी गिनने हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, अगर जो कैरेक्टर आ रहा है मान लीजिए वो स्पेस है तो एनओबी बढ़ा देंगे, नंबर ऑफ बी। अगर स्लैश एन आ गया इसका मतलब आपको ये न्यू लाइन मिल रहा है, अगर ये स्लैश टी आ रहा है तो नंबर ऑफ टी मिल रहा है। इस तरीके से हम कर देंगे। तो number of characters percent D के हिसाब से दिखा देंगे, number of blanks percent D के हिसाब से दिखाएंगे, number of tabs percent D के हिसाब से और number of lines percent D के हिसाब से, ऐसे करेंगे इसको। तो क्या रिजल्ट आता है, जितने कैरेक्टर होंगे, जितने ब्लैंक होंगे, टैब्स होंगे, उस फाइल में लाइंस होंगे, वो सब आपको यहाँ पर दिखाई दे देंगे। तो ये आ, किसी भी फाइल के लिए, किसी भी फाइल के लिए ये तय है। आ, कोई और फाइल नेम आप यहाँ देख के आप इसको चूज कर सकते हैं, मतलब एक और फाइल दे दीजिए, उसमें नंबर ऑफ ये काउंट कर सकते हैं, कितने कैरेक्टर बाय कैरेक्टर, क्योंकि ये सारी चीजें हम पता कर सकते हैं कि कैरेज रिटर्न कब आ रहा है, हमारा ब्लैंक स्पेस कब आ रहा है। एक फाइल कॉपी प्रोग्राम देखते हैं, इसमें आपको करना क्या है, हम मान लीजिए एफ गेट सी जानते हैं, एफ गेट सी फंक्शन क्या करता है, एक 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 कैरेक्टर फाइल से उठाता है, रीड करता है। इसी का काउंटर पार्ट होता है एफ पुट सी। ये क्या होता है कि जो जो आपने रीड कर किया है, जो जो आप इस, इसके अंदर देंगे कैरेक्टर, वो आपके फाइल में जाके लिख देगा। अब जो प्रैक्टिकल यूज है इस कैरेक्टर इनपुट आउटपुट फंक्शन का, जैसे F get C, F put C है, आप एक फाइल के कंटेंट उठा के दूसरे में डाल सकते हैं। यानी यहाँ से उठाइए एफ गेट सी, और यहाँ जाके एफ़ पुट सी कर दीजिए। अब इसको अगर देखना चाहेंगे तो एक प्रोग्राम में लिखते हैं इसको। हमने हैश इंक्लूड किया S T D I O dot H ये मेन है। फ़ाइल पॉइंटर है एफ़ एस और एफ़ टी ये एफ़ एस जो है एस आपने कहा सोर्स टी कहा आपने टारगेट आपने एक कैरेक्टर ले लिया यहाँ पे और उसके बाद आपने कहा कि इसको ओपन करिए, जो भी आपका नाम हो फ़ाइल का, यहाँ पर हम एग्जांपल लेके चल रहे हैं, कोई P R one dot C है। आपने कहा यदि मैं ओपन नहीं कर पाया इसको, या फिर कंपाइलर ओपन नहीं कर पाया, सिस्टम ओपन नहीं कर पाया एफ़ एस को, तो आप बोलिए कि देखिए साहब ये ओपन नहीं हो पाएगी, कोई ना कोई समस्या है, बाहर आ जाइए। इसके बाद आप दूसरी फ़ाइल खोलिए जो जहाँ पर आपको कंटेंट लिखना है, एक से रीड करना है, एक पे लिखना है। इसको ओपन ओपन करिए एफ़ ओपन और एफ़ टी को देखिए, अगर एफ़ टी नल आता है तब तब भी आप बोलिए कि ये जो टारगेट फ़ाइल है इसमें लिखा नहीं जा सकता, इसको क्लोज कर दीजिए, बाहर आ जाइए। उसके बाद जब वाइल कन कर दी, वन कर दीजिए इंडेफिनिट लूप, क्योंकि हम वैसे भी एंड ऑफ़ फ़ाइल पढ़ने वाले हैं। आप क्या करिए, ये जो सोर्स फ़ाइल है एफ़ गेट सी, एक एक कैरेक्टर सोर्स फ़ाइल से पढ़िए, यानी कि ये सोर्स फ़ाइल है, ये आपका डेस्टिनेशन फ़ाइल है, तो टारगेट फ़ाइल है। पहला कैरेक्टर यहाँ से उठाया इससे, उसके बाद आपने हर एक कैरेक्टर उठाते उठाते ये चेक किया हर बार कि कहीं एंड ऑफ़ फ़ाइल तो नहीं है। मान लीजिए आप यहाँ पर पहुँच गए और एंड ऑफ़ फ़ाइल है तो आप बाहर आ जाएँगे, आप यहाँ नहीं, यहीं, यहाँ नहीं राइट करेंगे, यहीं पे काम खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर आप एंड तक नहीं पहुँचे, अब यहीं पर है, यहीं पर है, यहीं पर है, इस जगह पे है, तो आप क्या करेंगे, एफ़ पुट सी कर देंगे, मतलब यहाँ का कंटेंट जो अभी यहाँ से पड़ा था वो उठा के एफ़ गेट सी से यहाँ रख देंगे। बस ये करना है, इस सी एच को उठा के एफ़ टी में रख देंगे, फिर दोनों फ़ाइल पॉइंटर क्लोज कर देंगे आप। ओके, इस तरीके से हम एक जगह की चीज दूसरे में लिख सकते हैं। राइटिंग टू अ फ़ाइल, अब एफ़ पुट सी क्या करता है, ये देखिए पुट सी जैसा ही फ़ंक्शन है, लेकिन यहाँ पर फ़ाइल एफ़ जुड़ा हुआ है। Put C function, put C H, put C H function जो होता है, आ, क्योंकि पुट सी एच का मतलब है पुट कैरेक्टर, ये आपका हमेशा वीडियो, वीडियो डिस्प्ले यूनिट में ही दिखाएगा, जबकि एफ़ पुट सी के साथ एफ़ जुड़ा हुआ है तो ये फ़ाइल, फ़ाइल में लिखेगा, और ये फ़ाइल किसमें लिखेगा, जो भी ये आपने फ़ाइल इसके अंदर दे रखी होगी, जो इसका नाम होगा। और जो राइटिंग प्रोसेस है तब तक चलता रहेगा जब तक आप टारगेट फ़ाइल को भर ना दे, जब तक while loop टर्मिनेट ना करा दे या एंड ऑफ़ फ़ाइल पे ना पहुँच जाए। जो फ़ाइल कॉपी प्रोग्राम है उसमें एक जगह से दूसरी जगह आप कंटेंट कॉपी कर सकते हैं। अगर कॉपी फ़ाइल जैसे एक्सटेंशन है ई एक्स ई और डॉट कॉम है, तो यहाँ पर आपको केवल रीड मोड या राइट मोड में काम नहीं चलेगा, क्योंकि यह बाइनरी फ़ाइल होती है। ई एक्स ई और कॉम ये आप डबल डबल क्लिक करेंगे तो रनेबल फ़ाइल होती है, यानी एग्जीक्यूटिबल होती है, तो ये बाइनरी फ़ाइल होती है। File opening mode, file open करने के अलग अलग मोड होते हैं। जो पहला प्रोग्राम हमने डिस्कस किया उसमें हमारा रीड मोड में ओपन किया, चलिए आर से ओपन कर देते हैं। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं जो हम फ़ाइल पे करना चाहते हैं। तो एफ़ ओपन क्या क्या कर सकता है, पहला है आर. एफ़ ओपन इस तरीके से लिखा जाता है, एफ़ ओपन, यहाँ फ़ाइल का नाम आएगा डबल कोट्स में, यहाँ डबल कॉमा लगा के डबल कोट्स में, डबल कोट्स में आर आएगा, डब्ल्यू आएगा, इस तरीके से आएगा। तो आर क्या करता है, इस फ़ाइल को सर्च करेगा। यदि फ़ाइल ओपन हो गई सक्सेसफुली तो ये लोड कर देगा मेमोरी में और पॉइंटर को पॉइंट कर देगा पहले कैरेक्टर, पहले कैरेक्टर को ये पॉइंटर पॉइंट करने लगेगा। यदि फ़ाइल आप ओपन नहीं कर सकते एफ ओपन से तो ये आपको नल रिटर्न करेगा, मतलब जीरो रिटर्न करेगा, इसका मतलब फ़ाइल खुल नहीं पाई। तो ऑपरेशन यहाँ पर जैसे रीडिंग के लिए, ऐसे आपका राइट मोड होता है, डब्ल्यू से लिखते हैं इसको। ये फ़ाइल को सर्च करेगा, यदि फ़ाइल एग्जिस्ट करती है तो उसके कंटेंट को ओवरराइट कर देगा। ये ध्यान रखिएगा, ओवरराइट कर देता है, ये पूरे कंटेंट को खत्म कर देता है, ओवरराइट कर देता है। अगर फ़ाइल एग्जिस्ट नहीं करती है तो ये अपने आप नई फ़ाइल बना देगा। उसके बाद अगर ये फ़ाइल ओपन नहीं हो पाई किसी तरीके से, किसी कारणवश, तो नल रिटर्न कर देगा। तो राइट करने के लिए हम डब्ल्यू यूज़ करते हैं। ए ए क्या होता है? अपेंड के लिए। यानी आपने ये फ़ाइल लिखी हुई है, यहाँ तक आपने कंटेंट लिख दिया है, यहाँ से लिखना चाहते हैं हम इस पॉइंट से, तो ये क्या करेगा, यदि अगर एफ़ ओपन आराम से ओपन कर देता है बगैर किसी दिक्कत के, तो ये क्या करेगा कि पॉइंटर जो है वो जो लास्ट कैरेक्टर होगा जहाँ पर लिखा गया वहाँ पर पॉइंट करेगा। बस यही इन पे अंतर है। बाकी में क्या हो रहा है, फ़ाइल पॉइंटर यहाँ पॉइंट कर रहा है, यहाँ पर इस ए से करेंगे तो लास्ट जो लिखा गया है वहाँ पर इसको पॉइंट करने लगे। यदि फ़ाइल एग्जिस्ट नहीं करती है तो नई फ़ाइल क्रिएट हो जाएगी अपने आप, और अगर फ़ाइल ओपन नहीं हो पा रही है तो ये भी रिटर्न करता है नल। तो नए कंटेंट डालने के लिए एंड फ़ाइल के एंड में ए यूज़ करते हैं। ऐसे आपके पास आर प्लस, आर प्लस क्या करेगा, अब देखिए ये आर है साथ में प्लस भी है, यानी रीड तो है साथ में प्लस भी है। ये सर्च करेगा फ़ाइल को, यदि सक्सेसफुली एफ़ ओपन से अपने एफ़ ओपन काम कर गया तो ये क्या करेगा कि फ़ाइल को लेगा, पॉइंटर पॉइंट करेगा फ़र्स्ट कैरेक्टर के, और अगर फ़ाइल ओपन नहीं हो पा रही है तो रिटर्न कर देगा नल। क्या क्या पॉसिबल है इससे? इससे ये है कि रीड करेंगे जो भी एग्जिस्टिंग कंटेंट है, नए कंटेंट आप लिख सकते हैं, और जो करंट कंटेंट है उनको चेंज भी कर सकते हैं, मॉडिफाई भी कर सकते हैं। ऐसे होता है डब्ल्यू प्लस। डब्ल्यू प्लस क्या करता है, ये भी पहले सर्च करेगा फ़ाइल को, यदि यदि फ़ाइल एग्जिस्ट करती है तो ध्यान रखिएगा उसके कंटेंट को ओवरराइट कर देगा। अगर फ़ाइल एग्जिस्ट नहीं करती है तो एक नई फ़ाइल क्रिएट हो जाएगी और ये रिटर्न करेगा N U L L null अगर बाई चांस फ़ाइल नहीं ओपन ओपन हो पाई। तो डब्ल्यू प्लस से हम क्या क्या कर सकते हैं, नए कंटेंट लिख सकते हैं, रीड कर सकते हैं और उनको दोबारा कंटेंट को मॉडिफाई भी कर सकते हैं। ए प्लस, ए प्लस है अपेंड, ये सर्च करेगा फ़ाइल को, यदि फ़ाइल ओपन हो जाती है एफ़ ओपन से बहुत अच्छी तरीके से तो ये फ़र्स्ट कैरेक्टर पे अपना पॉइंटर रख देगा। अगर फ़ाइल एग्जिस्ट नहीं करती है तो नई फ़ाइल क्रिएट होगी और ये रिटर्न करेगा नल यदि किसी तरह फ़ाइल नहीं खुल खुल पाई तो। ऑपरेशन क्या क्या कर सकते हैं ए प्लस में, क्योंकि अपेंड प्लस है ये। हम पहले तो जो एग्जिस्टिंग कंटेंट है उनको तो रीड कर सकते हैं, उसके बाद एंड ऑफ़ द फ़ाइल में जाके वहाँ पर चीजों को अपेंड भी कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि जो एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट कंटेंट है उनको हम चेंज नहीं कर सकते, स्ट्रिंग या लाइन। अब मैं आपको बताता हूँ फ़ाइल में इन, इसको कैसे डील करते हैं। हर बार हम फ़ाइल से कैरेक्टर नहीं पढ़ते, हमें जरूरत पड़ती है कभी कभी हम पूरा का पूरा स्ट्रिंग उठा लें या पूरा का पूरा एक सेंटेंस उठा लें। तो अगर हम एक एक कैरेक्टर करके उठाएँगे तो हमारे लिए बहुत इनएफिशिएंसी हो जाएगी। तो हम कैरेक्टर बाय कैरेक्टर रीड कर, करना हम सीख चुके हैं एफ़ गेट सी से। तो अगर हमें पूरा स्ट्रिंग उठानी है एक एक करके तो हम एफ़ पुट एस यूज करेंगे, एफ़ पुट एस या एफ, देखिए इस प्रोग्राम को देखिएगा आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर हम क्या करेंगे, कीबोर्ड से स्ट्रिंग यूजर से ले रहे हैं और उसको फाइल में लिख रहे हैं। तो हमने क्या किया कि एक प्रोग्राम बनाया, इसमें एक फाइल पॉइंटर बनाया, एक यहाँ पर बफर ले लिया, और उसके बाद हमने कहा कि जो कोई भी टेक्स्ट फाइल है या जो भी फाइल है आपके पास उसको राइट मोड में ओपन करिए। यदि ये ओपन नहीं हो पाती है तो बता दीजिएगा देखिए कोई दिक्कत है, ओपन नहीं हो पा रही है, बाहर आ जाइए। अब आप यूजर से कहिए कि आप जरा लाइनें लिखिए इसमें, और जब तक ये गेट एस फंक्शन ये लाइन को लेता रहेगा, स्ट्रिंग लेंथ इसकी जीरो नहीं होगी, जब तक नहीं होगी आप क्या करिए एफ पुट एस चलाइए। एफ पुट एस पहला वाला जो है वो सिंपल क्या कर रहा है, स्ट्रिंग का एफ़ पॉइंट एफ़ पी जहाँ पॉइंट कर रहा है उसको ये एस लिखता रहेगा। और उसके बाद आप आखिर में यहाँ पर स्लैश एन डाल दें और बाहर बाहर आ जाइए। तो यहाँ पर क्या करेंगे कि जैसे ही आपने यहाँ लिखा और कुछ कुछ यूज़र ने नहीं दिया तो आप स्लैश एन डाल के दूसरे में आ गए। फिर यूज़र ने लिखा इस तरीके से एंड करेंगे, यहाँ पर यहाँ तक आ जाएँगे। ये जो स्ट्रिंग है वो ध्यान रखिएगा एंटर से टर्मिनेट होगी, एंटर देना पड़ेगा आपको। और आपको टर्मिनेट करना है अगर प्रोग्राम आपने रन कराया तो आपको जो बिगनिंग है लाइन की उस पर एंटर देना पड़ेगा। और ये क्या करेगा, स्ट्रिंग एक जीरो लेंथ की बना देगा क्योंकि एंटर आप डाल रहे हैं। तो उसको कैसे करेगा वो प्रोग्राम कैसे रिकॉग्नाइज करेगा, वो समझेगा कि program recognizes as the signal, वो सिग्नल की तरह लेगा ताकि फ़ाइल क्लोज की जा, जा सके और हम बाहर आ सके। हमने क्या किया, एक कैरेक्टर अरे बनाया, आपने देखा होगा कैरेक्टर अरे बनाया ताकि हम स्ट्रिंग को रीड कर सके। तो एफ़ पुट एस क्या कर रहा है, ये राइट करेगा कंटेंट जो एरे के है, क्योंकि हमने वो एक, एक एरे लिया है। मैं फिर से दिखाऊं आपको, हम इसका उपयोग कर रहे हैं एस का, देखिएगा ये एस एस का उपयोग किया है, तो इसी इसी के बारे में बात कर रहा हूं कि हम एफ पुट एस ये फंक्शन लिखेगा कंटेंट को जो एरे में आपने दिया है डिस्क पे, क्योंकि एफ पुट एस ये ऑटोमेटिकली एक नई लाइन कैरेक्टर नहीं डालता एंड में, इसलिए आपने देखा स्लैश एन हमने हर बार एक्सप्लिसिटली लिखा है, राइट। अब एक प्रोग्राम मैं आपको बता रहा हूं जिससे हम रीड करेंगे स्ट्रिंग्स को, आपके डिस्क कोई एक फाइल है उस डिस्क में, उससे रीड करेंगे। तो रीड कैसे करेंगे, हमारे पास S T D I O dot H हमने इंक्लूड किया, एफ पी फाइल पॉइंटर, यहाँ पर हमने एक एक बफर बना दिया। अब हम रीड मोड में ओपन कर रहे हैं, अगर एफ पी ओपन नहीं हो पाए किसी तरीके से तो आप बता दीजिए कि ये ओपन नहीं हो पा रही है, बाहर आ जाइए। लेकिन अगर अगर ये ऐसा नहीं होता, सब कुछ सही चल रहा है, तो आप क्या करेंगे, एफ गेट एस, एस ये आपका एक एरे है, 79 हमने लिमिट दे दी कि 79 से ज्यादा नहीं लेंगे हम, है ना, क्योंकि 80 इसकी लिमिट है। और ये एफ पी जब तक ये नॉट नल है, नॉट इक्वल टू नल है, आप प्रिंट एफ करते रहिए इस परसेंट एस को, मतलब परसेंट एस के हिसाब से एस को, बस काम बन गया आपका। तो ये आपका जो भी आपने इस फाइल में कंटेंट है वो आपको दिखा दिया जाए। जो फंक्शन एफ गेट एस है वो तीन आर्गुमेंट ले रहा है, आपने देखा इसमें तीन थे। पहला आपका क्या था एस, फिर था उसका 79, उसके बाद आपका एफ पी। तो जो फर्स्ट है वो एड्रेस है जहां पर स्ट्रिंग स्टोर है। सेकंड आपको मैक्सिमम लेंथ बता दिया आपने कि स्ट्रिंग की क्या होनी चाहिए, और ये आर्ग्यूमेंट ये प्रिवेंट करता है कि ज्यादा उस कंटेंट से ज्यादा मत पढ़िए, ये ओवरफ्लोइंग नहीं होगी एरे की। और जो थर्ड थर्ड आर्ग्यूमेंट है वो तो खैर पॉइंटर है, आपका जो स्ट्रक्चर फाइल के हिसाब से बनाया है। जब भी आपने रीड की लाइन, तो हम एक और लाइन रीड करेंगे, ऐसे करके तब तक करेंगे जब तक रीड आपको नल रिटर्न ना हो जाए। एक ऑकवर्ड न्यू लाइन है, जैसे कोई हमने प्रोग्राम लिखा, हमने क्या किया, जैसे मान लीजिए हमें काउंट करना है आपके कैरेक्टर, जैसे मान लीजिए इस टेक्स्ट फाइल में लिखे हुए, तो ये क्या करेगा कैरेक्टर काउंट, मान लीजिए ये कोई एक नंबर दिया, अगर हम इसको डायरेक्टरी में देखेंगे तो हम देखेंगे इसमें से 105 कैरेक्टर है, आप देखेंगे ऐसा आता है। तो ये डिस्क्रिपेंसी किस लिए आई, क्योंकि जब हमने स्लैश एन इसमें लिखा, एफ पुट एस यूज करके स्लैश एन लिखा, तो ये एफ पुट एस क्या करता है, स्लैश एन की जगह स्लैश आर स्लैश एन डाल देता है, ये कन्वर्ट कर देगा स्लैश एन को, क्योंकि स्लैश आर होता है कैरेज रिटर्न, ये एक ही बात होती है। तो जो स्लैश आर ये कैरेज रिटर्न होता है और स्लैश एन होता है लाइन फीड। अगर हम इसको दोबारा पढ़ेंगे तो इसका रिवर्स कन्वर्जन होगा, यानी कि स्लैश आर स्लैश एन जो होगा वो स्लैश एन में कन्वर्ट होगा। तो जब हम राइट करेंगे फ़र्स्ट लाइन को इस टेक्स्ट फ़ाइल से और एक स्लैश एन तो दो कॉल लग जाएँगे एफ़ पुट एस के लिए। तो हमारे पास इस तरीके से स्ट्रिंग आएगी S slash R slash N जब हम इस सेम लाइन को रीड करेंगे एरे एस में और एफ़ गेट एस यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ स्लैश एन और स्लैश ज़ीरो आएगा यहाँ पर। और जो कन्वर्जन है स्लैश एन का स्लैश आर स्लैश एन में राइटिंग के समय, और जो स्लैश आर स्लैश एन का कन्वर्जन है वापस स्लैश एन में, जब हम उसको, क्योंकि एक जगह हम राइट कर रहे हैं, उसके बाद हम उसे रीड भी कर रहे हैं। तो ये स्टैंडर्ड लाइब्रेरी functions यूज़ कर रहे हैं इसमें। ओएस का तो है नहीं। तो जो ओएस क्या करता है काउंट करता है स्लैश आर और स्लैश आर को सेपरेटली इनको एक काउंट नहीं करता है। वो इसको और इसको एक काउंट नहीं करेगा। ये एक है तो ये दो है। इसीलिए आप देखेंगे कि 105 आएगा जब डायरेक्ट जब ओएस पे जाएँगे तो वो 105 ओएस पे होगा और आपके इसमें वो 101 कैरेक्टर दिखा रहा। Record input output in file अब कैरेक्टर हम रीड कर रहे थे फ़ाइल से, हम स्ट्रिंग रीड कर रहे थे। अगर हमको रीड या राइट करना है नंबर्स तब कैसे करेंगे? नंबर्स मतलब जैसे टू फाइव सिक्स ज़ीरो या आपकी डेट ऑफ़ बर्थ रीड करनी है। तो यहाँ पर हम, हमारे पास कैरेक्टर भी है स्ट्रिंग भी है नंबर है, क्योंकि अगर हम कोई एक कंटेंट लेते हैं तो हो सकता है उसमें अल्फ़ा न्यूमेरिक हो। तो हम क्या करेंगे इसके लिए? इस डिसिमिलर डेटा को पढ़ने के लिए हम इसको एक तो स्ट्रक्चर में पहले रखेंगे। उसके बाद हम एफ़ प्रिंट एफ़ यूज़ करेंगे प्रिंट करने के लिए। F scan F library function use करने के लिए रीड करने के लिए। देखिए एग्जांपल आपको बताता हूँ, एक प्रोग्राम बताता हूँ, ताकि हम एम्प्लॉय के रिकॉर्ड रख सकते हैं। हम यहाँ पर स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे। तो हम लिखेंगे रिकॉर्ड को एक फ़ाइल में यूजिंग स्ट्रक्चर इस स्ट्रक्चर का उपयोग करेंगे। तो S T D I O dot H हमने यहाँ इंक्लूड कर दिया क्योंकि ये जो एफ़ पी वगैरह है सब इसी में डिफाइंड है। हमने क्या किया, एक फ़ाइल पॉइंटर बनाया और यहाँ पर यस एक कैरेक्टर दे दिया क्योंकि हम चाहते हैं कि पूछे यूज़र से कि आप और करना चाहते हैं क्या और कहाँ एंड करना चाहते हैं। हमने यहाँ पर स्ट्रक्चर बनाया ई एम पी इसके अंदर नेम दिया, ध्यान दीजिए ये कैरेक्टर है। यहाँ पर एज दिया, ये इंटीजर है और ये बी एस बी एस दिया आपका फ्लोट है बेसिक सैलरी इसका मतलब यह है कि एक स्ट्रक्चर के अंदर ये डिसिमिलर टाइप आ गया। अब आप क्या करेंगे, एक स्ट्रक्ट का वेरिएबल बनाएँगे। आपने एम्प्लॉय डॉट डैट क्योंकि ये डेटा फ़ाइल है तो इसमें आप ये सारे कंटेंट मिलेंगे आपको। इसको राइट मोड में ओपन किया। अगर ये खुल नहीं पाया तो बताया कि खुल नहीं पाया, बाहर आ जाएँगे। लेकिन अगर सब कुछ सही है तो आप बोलेंगे अनदर इक्वल टू वाई जब तक यूज़र बोलता रहेगा कि हाँ मुझे और एंटर करना है। यूज़र से बोलेंगे कि नाम एज और बेसिक सैलरी एंटर कर लीजिए। क्योंकि आपका स्ट्रक्चर है तो स्ट्रक्चर के variable E dot name E dot age और ई डॉट बी एस करके ये देखिए यहाँ पर, क्योंकि ये ई डॉट नेम इसमें एम परसेंट लगाना नहीं पड़ता, ये क्योंकि ऑलरेडी एरे है, यहाँ पर कैरेक्टर एरे है, लेकिन यहाँ पर एम परसेंट एम परसेंट लगाना पड़ेगा percent S percent D percent F में हम स्कैन एफ़ कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर एफ़ प्रिंट एफ़ करेंगे, यानी कि एफ़ प्रिंट एफ़ में हमने एक फ़ाइल पॉइंटर लिया, ये तीनों वैसे ही रखे और E dot name E dot age E dot B S जो आपने अभी अभी लिया है उसको आप एफ़ प्रिंट एफ़ कर देंगे इस फ़ाइल। फिर यूज़र से बोलेंगे और चाहते हैं आप, यूज़र कहेगा कि हाँ या ना, वो उसकी यूज़र की एंट्री ले लेंगे, अगर वो यस है तो बढ़ते रहेंगे, नहीं तो और भी कैरेक्टर वाई के अलावा कोई भी देगा तो बाहर आ जाएँगे। उसके बाद हम एफ़ क्लोज कर देंगे इस फ़ाइल पॉइंटर को। तो ये इसका एक सैंपल रन है। मान लीजिए यूज़र ने तीन बार इसको एंटर किया यस यस करके, जहाँ पर नो कर दिया वो बाहर आ जाएँगे। नो के अलावा कोई भी कैरेक्टर देंगे तो भी बाहर आ जाएगा, केवल यस वाई पे चलेगा। तो यहाँ पर देखिए कि हमने रीड किया डेटा को स्ट्रक्चर में, हमने स्कैन एफ़ यूज़ किया। उसके बाद हमने क्या किया, वो जो कंटेंट लिया उसको डंप कर दिया डिस्क में एफ प्रिंटफ यूज कर, यानी कि कितने भी user input कर सकता है जब तक वो वाई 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 प्रेस करता रहे, उसके अलावा कोई भी चीज प्रेस करेगा तो बाहर आ जाएगा। वैसे हमने एन दे दिया क्योंकि यूजर एक नॉर्मल यूजर तो नो ही प्रिंट करेगा। जो प्रोग्राम ये वाला आपने देखा, इसमें जो की है वो है एफ प्रिंटफ, जो क्या करता है, जो स्ट्रक्चर वेरिएबल के कंटेंट को उठा उठा के फाइल में रख रहा है। ये बिल्कुल प्रिंटफ की तरह है, लेकिन क्योंकि ये फाइल पॉइंटर इसमें दिया जाता है, ये एज अ आर्ग्यूमेंट, पहला आर्ग्यूमेंट एफ प्रिंटफ के अंदर आता है। तो जैसे प्रिंटफ में है जो फॉर्मेट कर सकते हैं डेटा को अलग अलग तरीके से, और यहाँ पर एफ प्रिंटफ में भी हम डिसिमिलर डेटा को आप जो मॉडिफायर है फॉर्मेट स्पेसिफायर दे सकते हैं। जितने भी फॉर्मेट कन्वेंशंस होते हैं एफ प्रिंटफ में जो हमने काम किया वो एफ प्रिंटफ पे भी लागू होते हैं। ये एफ फ्लश भी एक चीज है इसमें, इसको आजकल कम यूज करते हैं। एफ ये होता है कि जब हम कुछ स्कैन एफ करते हैं ना, तो इसकी एक रीजन है, स्कैन एफ के बाद हम एफ फ्लश क्यों करते हैं। एक एम्प्लॉय हमने जैसे लिया और उसके बाद डाटा लिया और एंटर प्रेस किया, तो स्कैन एफ क्या करेगा, वो असाइन करेगा नाम, एज और सैलरी वेरिएबल असाइन करेगा उनको, और फिर क्या करेगा कि जो एंटर की है, it keeps the enter key unread in the keyboard buffer, वो वो कीबोर्ड बफर में रख लेगा। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, सप्लाई करेंगे वाई या एन। जैसे हम अनदर वाई एन करेंगे तो गेट सी एच रीड करेगा एंटर की को इस बफर से, वो ये समझेगा कि जो यूजर ने एंटर प्रेस किया हुआ है। इस कॉन्फ्लिक्ट को हटाने के लिए हम एफ फ्लश यूज करते हैं। ये केवल ये है कि जो भी डेटा बफर में रिमेनिंग है उसको ये हटा देगा वहां से। तो जो आर्ग्यूमेंट आप देख रहे हैं एफ फ्लश में, वो आप देखेंगे S T D I N है। ये एफ फ्लश के अंदर जो भी आप दे रहे हैं वो बफर होना चाहिए जिसको हम फ्लश करना चाहते हैं। तो हमें S T D I N इसलिए लिया क्योंकि स्टैंडर्ड इनपुट है। इसका मतलब ये है कि जो भी कीबोर्ड डिवाइस में हो उसको उसके बफर को क्लीन कर दीजिए। एक प्रोग्राम हम लिखेंगे जो रीड करेगा एम्प्लॉय रिकॉर्ड को, जो अभी अभी हमने बनाया। कैसे करेंगे, हमारे पास रिकॉर्ड को रीड करना है, S T D I O dot H हमने किया, एक फाइल पॉइंटर बनाया, एक स्ट्रक्चर बनाया। इसके बाद हम जानते हैं कि हमको ये जो एम्प्लॉय डॉट डैट है इसको रीड मोड में खुला, इसके अंदर कॉन्टेंट है। हमने कहा कि अगर एफ पी ओपन नहीं हो पाया तो ये ओपन नहीं हो पाएगा, बाहर आ जाएंगे। लेकिन अगर सब कुछ सही चल रहा है तो आपको केवल इतना करना है, वाइल के अंदर आप पूरा एक साथ डाल सकते हैं F scan F, F scan F E dot name इसमें, ई डॉट नेम इसमें और ये इसमें, और ये सब जा, जाएगा एफ पी में। हम रीड कर रहे हैं और इसके बाद रीड करने के बाद इन सबको तीनों को दिखा भी सकते हैं। ये प्रिंट अप कर देंगे, ये आपको स्क्रीन पे भी दिख जाएगा। ये तब तक करना है जब तक एंड ऑफ फाइल में ना पहुंच जाए, उसके बाद फाइल पॉइंटर को क्लोज कर देना। ये आपका एक सैंपल रन है इसका। टेक्स्ट फाइल और बाइनरी फाइल। टेक्स्ट फाइल जो अभी तक हमने फाइल देखी वो उसमें टेक्सचुअल इंफॉर्मेशन था, यानी कि अल्फाबेट, डिजिट्स, स्पेशल सिंबल, यानी कि वहां पर एस्की नंबर या एस्की कोड स्टोर थे जो भी कैरेक्टर के से रिलेटेड है। जैसे अगर आप अपनी सी की फाइल देखें जो आप बनाएंगे वो आपकी टेक्स्ट फाइल ही है, लेकिन बाइनरी फाइल में ऐसा नहीं है। बाइनरी फाइल में आपको बाइट्स मिलते हैं, उसमें बाइट होते हैं। ये हो सकता है आपके सी प्रोग्राम का कंपाइल्ड वर्जन हो, कोई म्यूजिक डेटा हो, या ग्राफिक फाइल में आपकी कुछ पिक्चर स्टोर हो तो कैसे हम पता करेंगे कि और कैसे हम डील करेंगे टेक्स्ट फ़ाइल और बाइनरी फ़ाइल को अलग अलग और अगर आप ओपन कर रहे हैं फ़ाइल को, क्या दिख रहा है, टेक्स्ट दिख रहा है, अगर आपको टेक्स्ट दिख रहा है तो टेक्स्ट फ़ाइल है, नहीं तो बाइनरी फ़ाइल है। एक फ़ाइल कॉपी प्रोग्राम अगर हम करना चाहें, एक जगह से कंटेंट उठा के दूसरी फ़ाइल में हम रखना चाहते हैं, यहाँ से उठा के इसमें डाला, ऐसे करके सारा यहाँ से आपने कॉपी कर दिया। अगर आप टेक्स्ट कॉपी करेंगे, एक एक करके करेंगे एफ़ गेट सी से एफ़ पुट सी से, या स्ट्रिंग उठाएँगे एफ़ गेट एस से एफ़ पुट एस से तो एक और मैं इसका आपको फ्लेवर बताता हूँ इस प्रोग्राम का, जहाँ हम अगर बाइट से डील करना चाहें तो हम कहेंगे कि एक ई फ़ाइल है, ये हमारी बाइनरी फ़ाइल है। इस बाइनरी फ़ाइल में हमने क्या किया, सबसे पहले प्रोग्राम शुरू किया, दो पॉइंटर बनाए सोर्स और डेस्टिनेशन के लिए। एक हमने वेरिएबल ले लिया, साथ में फ़ाइल ओपन किया रीड बाइनरी आर बी में, रीड बाइनरी आर बी, और उसके बाद हमने कहा एफ़ एस अगर नल है तो हम बाहर आ जाएँगे क्योंकि हमारा काम नहीं बन पाएगा। लेकिन अगर सब कुछ सही है तो हम क्या करेंगे, दूसरी जो हम नया कुछ प्रोग्राम मतलब यहाँ की चीज यहाँ कॉपी करना चाहते हैं, वो एक सी डब्ल्यू बी रीड बाइनरी है या राइट बाइनरी है उसमें खोलेंगे, और एफ टी है यहाँ पर। अब एफ टी अगर नल आ गया तो हम बोलेंगे कि देखिए ये फाइल खुल नहीं पा रही है, हम बाहर आ जाएँगे। लेकिन अगर सब कुछ सही चल रहा है तो हम लूप को इन्फाइनाइट चलाएँगे और एक एक कॉन्टेंट जो है एफ गेट सी से एफ एस से लेते रहेंगे। और अगर एंड ऑफ फाइल मिलता है तो हम बाहर आ जाएँगे, नहीं तो हर एक कॉन्टेंट को जहाँ जो यहाँ से लिया है उठा उठा के हम एफ टी में, यानी कि जो हमारा टारगेट फाइल है उसमें रखते रहेंगे। आप देखें कितने आसानी से हमने जो टेक्स्ट को हमने कॉपी कर लिया और ये बाइनरी फ़ाइल है। अब यहाँ पर देखें जो कंटेंट है हमने उसको उठाया, आर बी रीड बाइनरी से उठाया और राइट बाइनरी से लिख दिया। जब हम टेक्स्ट मोड में ओपन करते हैं हम आर यूज कर सकते हैं, आर टी यूज कर सकते हैं, क्योंकि टेक्स्ट मोड ये डिफॉल्ट मोड होता है। तो हम क्या करते हैं, ये आर टी, ये आर टी में से टी हटा देते हैं, इसलिए आपने देखा होगा टेक्स्ट मोड में हमेशा आर से ओपन करते हैं। अगर हम programming सिनेरियो से बात करें तो तीन हमारे मेन मेन एरियाज हैं, की एरियाज हैं, जहाँ पर टेक्स्ट और बाइनरी मोड बिल्कुल अलग अलग हो जाएँगे। दोनों को आपको अलग तरीके से समझना पड़ेगा। जब आप न्यू लाइन डील करते हैं स्लैश एन या जो कैरिज रिटर्न होता है उसको डील करेंगे तो यहाँ दोनों फाइलों में अलग तरीके से डील करेंगे। ऐसे ही एंड ऑफ फाइल इसको अलग से डील करेंगे, और जो स्टोरेज है नंबर्स का इनको भी डिफरेंट तरीके से देखना पड़ेगा। इन तीनों को हम एक एक करके देखते हैं। टेक्स्ट और बाइनरी मोड के बारे में बात कर रहे हैं, न्यू लाइन देखेंगे। अगर टेक्स्ट मोड की बात है तो न्यू लाइन को कैसे करेक्ट, जो स्लैश एन है वो कन्वर्ट होता है स्लैश एन और स्लैश are में, यानी कि जो कैरेज रिटर्न है साथ में लाइन फ़ीड कॉम्बिनेशन हो जाएगा, इससे पहले कि वो डिस्क में आप लिख सकें। इसी तरीके से जब कैरेज रिटर्न और लाइन फ़ीड हम कॉम्बिनेशन करेंगे डिस्क में और वो एक बार वो वापस लेके आएँगे तो स्लैश एन स्लैश आर जब रीड करेंगे तो स्लैश एन निकल के आएगा, ओके। लेकिन जब हम फाइल को ओपन करेंगे बाइनरी मोड में, टेक्स्ट मोड में नहीं, तो कन्वर्जन इस तरीके का नहीं, ये कन्वर्जन नहीं होगा। दूसरा है एंड ऑफ फाइल, टेक्स्ट और बाइनरी का डिफरेंस देख रहे हैं। जो दूसरा डिफरेंस है टेक्स्ट और बाइनरी मोड में ये है कि end of file, text mode में एक स्पेशल कैरेक्टर जिसे हम 26 कहते हैं, एस की वैल्यू एस इसकी 26 होती है, स्पेशल कैरेक्टर है। ये क्या होता है कि फाइल के एंड में लगा दिया जाता है ताकि एंड ऑफ फाइल कंपाइलर समझ पाए। अगर ये किसी भी जगह कैरेक्टर आ गया 26 तो क्या होगा, एंड ऑफ फाइल मिल जाएगा सिग्नल और वहां पर फाइल बंद हो जाएगी, मतलब रीडिंग या राइटिंग बंद हो जाएगी। लेकिन जो बाइनरी मोड में उसमें कोई ऐसा स्पेशल कैरेक्टर नहीं होता, फ़ाइल को एंड करने के लिए। जो बाइनरी मोड होता है, उसमें जो बाइनरी मोड की जो फाइल्स होती हैं, उसमें जो एंड ऑफ़ फ़ाइल है, वो नंबर ऑफ़ कैरेक्टर से पता चलता है। जितनी डायरेक्टरी एंट्री में उस फ़ाइल के नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स है, उस हिसाब से रीड करता है वो। यानी कि असली बात यह है कि एंड ऑफ़ फ़ाइल टेक्स्ट में आपको दिखाई देगा। यदि फ़ाइल में नंबर आपने स्टोर किए हैं बाइनरी मोड में तो ये ज़रूरी है कि बाइनरी मोड में आप इसको नंबर रीड करने के लिए ही यूज़ करें। आप हो सकता है कि जो नंबर आप स्टोर कर रहे हैं वो 26 हो जाए, है ना 26 जिसका हेक्साडेसिमल वन ए है। लेकिन अगर ये आप टेक्स्ट मोड में ओपन करने लगे तो वन सिक्स ये वो कैरेक्टर रीड नहीं करेगा वन ए वो ये वन ए नहीं डील करेगा, वो छब्बीस को देख के उसको लगेगा कि मैं तो एंड पे आ गया और वहीं पे प्रीमेचरली आपकी चीज़ें बंद हो जाएँगी। तो दो मोड जो मैं आपको बता रहा हूँ टेक्स्ट और बाइनरी ये कंपैटिबल नहीं है। याद ध्यान रखिए जो टेक्स्ट मोड में आपने लिखा है, वो आप टेक्स्ट मोड में ही रीड कर सकते हैं। जो आपने बाइनरी मोड में लिखा है, उसको बाइनरी मोड में ही पढ़ सकते हैं। एक और अंतर है टेक्स्ट और बाइनरी मोड में स्टोरेज ऑफ़ नंबर्स नंबर का स्टोरेज कैसे होता है? जो फ़ंक्शन हमारे पास है जिसमें हम नंबर स्टोर कर सकते हैं, वो है एफ़ प्रिंट एफ़ फ़ंक्शन तो ये ज़रूरी है कि हम नंबर न्यूमेरिकल डेटा को कैसे इसके साथ डील करेंगे, वो देखना हमारा बहुत ज़रूरी हो जाता है। टेक्स्ट और कैरेक्टर ये इसको हम स्टोर करते हैं एक कैरेक्टर पर बाइट एक कैरेक्टर पर बाइट और क्या नंबर भी इस तरीके से स्टोर होते हैं? जैसे दो बाइट हो इंटीजर के लिए फोर बाइट हो फ्लोट के लिए या इस तरीके से? उत्तर है नहीं। नंबर जो स्टोर होते हैं वो स्ट्रिंग ऑफ़ कैरेक्टर्स जैसे होते हैं। इसका मतलब वन टू थ्री अगर स्टोर है, ये हो सकता है कि आपके दो बाइट ले मेमोरी में, लेकिन अगर ये हम एफ़ प्रिंटफ से रीड कर रहे हैं तो ये चार बाइट ही लेगा, एक, दो, तीन, चार। इसी तरीके से फ्लोटिंग पॉइंट नंबर है, इसमें कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, डॉट के लिए पाँच, छह, सात। सात बाइट है। अगर एक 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 कैरेक्टर को लिखा जाए, लिया जाए तो फ्लोटिंग पॉइंट नंबर ये हो सकता है कि आपके आठ बाइट ले रहा हो, चार बाइट ले रहा हो, लेकिन यहाँ पर आपके सात बाइट लेगा। यानी कि जिस, जो नंबर ज़्यादा होंगे, जितने नंबर ज़्यादा होंगे, उतना ज़्यादा आपको डिस्क स्पेस ज़्यादा चाहिए होगा। अगर आपने बहुत बड़ा न्यूमेरिकल डेटा स्टोर किया है फ़ाइल में तो टेक्स्ट मोड से बहुत इनएफिशिएंट हो जाएगा। तो इसके लिए क्या करेंगे? बाइनरी मोड यूज़ करिए। फिर एफ़ रीड और एफ़ राइट फ़ंक्शन हम यूज़ करेंगे, जिसको इसके बारे में बात करेंगे, जो स्टोर करते हैं नंबर को बाइनरी फॉर्मेट। इसका मतलब यह है कि हर एक number same number of byte disk पे ऑक्यूपाई करेगा, जैसे मेमोरी में करता है। रिकॉर्ड इनपुट आउटपुट, जो रिकॉर्ड इनपुट आउटपुट है, हमने ऑलरेडी देखा, इसमें कुछ कमियाँ थी, वो चीज मैं बता देता हूँ आपको ताकि उस अगर जो अभी सुन रहे हैं वो पहले की भी चीज जान जाए। जो बेसिक सैलरी जैसे कोई नंबर है, ये एक से ज्यादा नंबर ऑफ बाइट्स यूज करेगा। क्यों क्यों? क्योंकि इसको हमने टेक्स्ट मोड में ओपन किया है और किया था। क्योंकि जब हमने फ़ाइल को ओपन किया टेक्स्ट मोड में, हर एक नंबर को as a character string store किया जाएगा। यदि जो नंबर ऑफ़ फ़ील्ड है स्ट्रक्चर में वो बढ़ा दिया जाए, जैसे आपने एड्रेस भी बढ़ा दिया, हाउस रेंट अलाउंस भी बढ़ा दिया, आपने केवल नाम एज दिया था, बेसिक सैलरी दिया था, ये भी जोड़ दिया अगर आपने, तो इस जो एफ़ प्रिंटफ से अगर हम स्ट्रक्चर को डील करें और एफ़ स्कैनएफ से इसको रीड करें, ये बड़ा क्लमजी हो जाएगा, बहुत मतलब एक तरीके से इतना आसान नहीं होगा इसको करना। तो हम देखें कोई एक एफिशिएंट तरीका, इसके लिए हम रीड करना चाहते हैं, राइट करना चाहते हैं, मान लीजिए structures को करना चाहते हैं, तो एफ़ रीड और एफ़ राइट ये हमारे पास है। हम दो प्रोग्राम लिखेंगे, पहले हम पहले में रिकॉर्ड को हम फ़ाइल में लिखेंगे, दूसरे वाले में इसी रिकॉर्ड को हम इस फ़ाइल से पढ़ के स्क्रीन पे दिखाएँगे। तो पहला जो प्रोग्राम है, ये रिकॉर्ड, ये रिसीव कर रहा है रिकॉर्ड को कीबोर्ड से और इसको लिख रहा है बाइनरी मोड में। तो S T D I O dot H इसको इंक्लूड करना है मेन पे जाएँगे, एक फ़ाइल पॉइंटर बनाएँगे। उसके बाद हमने यहाँ पर अनदर इक्वल टू वाई इसलिए दे दिया क्योंकि हम चाहते हैं यूज़र जितना डाले डाले, उसके बाद वो नो वर्क करके बाहर आ जाए। एक स्ट्रक्चर बनाया नेम एज बी एस मतलब नाम है एज है और बेसिक सैलरी है। हमने स्ट्रक्चर का एक वेरिएबल भी बना दिया ई। अब हमने E M P dot dat ये वाली एक फ़ाइल खोली, ये हमारी बाइनरी फ़ाइल है, डॉट मतलब डेटा फ़ाइल होती है, D A T dot data file. W B मतलब राइट बाइनरी। अब हम इसमें लिखेंगे बाइनरी के हिसाब से। यदि ये खुल नहीं पाई, हम बोलेंगे खुल नहीं पाई, ये बता देंगे यूज़र को और बाहर आ जाएँगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, जब तक यूज़र यस करता रहता है तो नाम, एज और basic salary, E dot name, ampersand E dot age और ampersand E dot B S, इसकी जगह हमको एम्परसेंड नहीं लगाना पड़ता है क्योंकि ऑलरेडी वो कैरेक्टर एरे है। अब देखिएगा एफ राइट, ये है असली मुद्दा। एफ राइट ने हमने क्या किया, एम्परसेंड ई लिया, यानी कि हमने रेफरेंस लिया उस ऑब्जेक्ट का या फिर स्ट्रक्चर के वेरिएबल का। हमने कहा साइज ऑफ क्या है, तो ई का साइज दे दिया, कॉमा किया वन और कॉमा किया एफ पी फ़ाइल पॉइंटर। ये बताता हूँ वन क्या है, अभी बताता हूँ आपको, बस इसको ध्यान से देख लीजिए एफ राइट ने क्या किया। उसके बाद आपने कहा और रिकॉर्ड एंटर करना है, करते गए करते गए, जब यूजर ने कहा कि नहीं करना है, नो दबा दिया या कुछ और दबा दिया वाई के अलावा, वो बाहर आ जाएगा। फिर हमने इस एफपी को बंद कर दिया, इस फाइल पॉइंटर को। ये इस तरीके से कुछ इसका टेस्ट रन है। अब इस तरीके का प्रोग्राम हम यूज कर चुके हैं, वहां पर हमने एफ प्रिंट एफ यूज किया एफ राइट की जगह। लेकिन जब हम E M P dot dat यानी कि डेटा फ़ाइल से डील कर रहे हैं तो हमने इसको यूज किया और ओपन किया बाइनरी मोड। जो इन्फॉर्मेशन कीबोर्ड से आ रही है एम्प्लॉय की, वो हमने स्ट्रक्चर वेरिएबल ई में रखा, और ये जो है एफ राइट, ये स्टेटमेंट क्या कर रहा है, ये स्ट्रक्चर को उठा के फाइल में लिख दे रहा है। अब जो पहला आर्ग्यूमेंट है ये तो एड्रेस है स्ट्रक्चर वेरिएबल का, उसके बाद जो साइज ऑफ ई देखा आपने वो साइज ऑफ ऑपरेटर है। सेकंड आर्ग्यूमेंट आपको बताता है कि स्ट्रक्चर का साइज क्या है बाइट्स में। तो एक एक चीज को काउंट करने से अच्छा ये साइज ऑफ ऑपरेटर यूज कर लीजिए। साइज ऑफ ऑपरेटर फ्लोट करिए, कुछ भी करिए, जैसे वो आपको बाइट बता देगा उसको। तो साइज ऑफ हम सीधा का सीधा इसमें हमने क्या किया कि जो स्ट्रक्चर है वो उसका वेरिएबल डाल दिया, तो ये बता देगा कि क्या साइज है इसका। अगर आपने जो स्ट्रक्चर एलिमेंट को चेंज भी किया या एड्रेस वेड्रेस भी डाल दिया तो भी इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो तीसरा आर्ग्यूमेंट जो आप देख रहे हैं एक, वो है कि कितने आपको स्ट्रक्चर एक बार में लिखने हैं। हम एक स्ट्रक्चर एक बार में लिखना चाहते हैं, इसलिए हमने वन किया। हम यहाँ पर एक ही बार लिखना चाहते हैं। अगर हमारे पास एरे ऑफ स्ट्रक्चर होता तो हम उसको जैसे हमको लिखना है पूरी तरीके से एंड पूरा एरे एक बार। जो लास्ट आर्ग्यूमेंट है वो फाइल पॉइंटर है जो एफपी आप देख रहे हैं। अब इस प्रोग्राम को हम रीड करेंगे। हमने रिकॉर्ड मान लीजिए लिख दिए हैं, अब हम लिख, इसको रीड करना चाहते हैं। रीड करके हम क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे, रिकॉर्ड्स को रीड करेंगे बाइनरी फाइल से और उसको विजुअल डिस्प्ले यूनिट यानी कि वीडियो में दिखा देंगे। उसके लिए हमने S T D I O dot H किया, फाइल पॉइंटर हमारे पास एफ पी बना लिया। ये स्ट्रक्चर है, तीन इसमें कंटेंट है अलग अलग टाइप के। एक स्ट्रक्चर वेरिएबल दिया ई, एफ ओपन किया रीड बाइनरी में। अगर ये खुल नहीं पाया तो हम बताएंगे खुल नहीं पाया। उसके बाद हम वाइल में जाएंगे, एफ रीड करेंगे M percent D, size of E यानी कि इसका साइज एक, एक बार में एक स्ट्रक्चर करना चाह रहे हैं एफ पी। जब तक ये वन रहे, जब तक ये एफ रीड होता रहे, एफ रीड मतलब जब तक ये रीड करता रहे आप प्रिंट कराते रहिए बस ई नेम, ई एज और E B S, E dot B S बस, और क्लोज कर। यहाँ पर जो एफ रीड फंक्शन है ये डेटा रीड तो कर रहा है डिस्क और उसको स्ट्रक्चर वेरिएबल में भी डाल रहा है, मतलब function causes the data read from the disk to be placed in the variable, यानी कि जो रीड अप कर रहे हैं डिस्क को वो उठा रहा है और स्ट्रक्चर वेरिएबल में डाल रहा है, क्योंकि आपने देखा कि स्ट्रक्चर वेरिएबल से ही हम प्रिंट कर रहे हैं। तो जो फॉर्मेट है एफ रीड का वो बिल्कुल एफ राइट की तरह है। जो फंक्शन एफ रीड है वो हमको देता है कितने हमने रिकॉर्ड्स रीड किए ओके यानी कि अगर देखा जाए तो जो थर्ड आर्ग्यूमेंट है नंबर ऑफ़ रिकॉर्ड्स हमने जिसमें एक दिया हुआ है, ये बता रहा है। अब जैसे ही हम एंड ऑफ़ फ़ाइल में पहुँच जाएँगे एफ़ रीड उसके बाद तो रीड नहीं कर पाएगा कुछ भी तो वो रिटर्न कर देगा ज़ीरो ओके यहाँ पर हम टेस्ट करके बता सकते हैं, यही टेस्टिंग कंडीशन है कि हमको रीड अब बंद करना है। अब आप अप्रिशिएट कर सकते हैं कि ये एफ़ रीड और एफ़ राइट से हम कैसे छोटे डीबीएमएस एप्लीकेशन बना सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर नंबर एफिशिएंटली स्टोर कर पा रहे हैं रीड राइट आराम से कर पा रहे हैं। और ये भी देखिए, जैसे आप इंक्रीज कर रहे हैं स्ट्रक्चर वेरिएबल को एफ़ रीड और एफ़ राइट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसमें वो कंटेंट आ ही नहीं रहा है, उसमें तो केवल हम एड्रेस पास कर रहे हैं ई का। ई में कितनी भी चीज़ें डालते रहिए आप। अब डेटाबेस डेटाबेस मैनेजमेंट के बारे में ज़रूर बताऊँगा आपको। डेटाबेस मैनेजमेंट का मतलब यह है कि जैसे अपना रिकॉर्ड रखा, रिकॉर्ड लिया, तो जो इनपुट आउटपुट हमने देखा वो बिट्स एंड पीसेस में था। लेकिन क्या है कि अगर आप अभी पढ़ रहे हैं और शुरुआत में आप मतलब डीबीएस तो वैसे बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, लेकिन हम एक programming से एक छोटा सा एक मेन्यू ड्रिवन अगर प्रोग्राम बना लें तो हमको एक डेटाबेस का फ्लेवर मिल जाएगा। ऐड कर सकें, मॉडिफाई कर सकें, लिस्ट कर सकें या डिलीट कर सकें रिकॉर्ड को। अगर डी डीबीएस में यही होता है, डीबीएमएस मतलब होता है कलेक्शन ऑफ़ रिलेटेड डेटा और साथ में ऐसे एप्लीकेशन या फ़ंक्शन जो इस पे काम करेंगे, और वो क्या हम क्या करेंगे, ऐड, मॉडिफाई, लिस्ट, डिलीट। अब देखिए रिकॉर्ड जब आप, आप ऐड कर रहे हैं वो हमेशा आखिर में ऐड होंगे। अगर आप मैनुअली भी एंटर करते हैं तो क्या करेंगे, लास्ट में ही करेंगे ना। ऐसी लिस्टिंग रिकॉर्ड का मतलब ये होता है कि आपके जितने भी रिकॉर्ड्स हैं वो आप स्क्रीन पे दिखा दें या फिर आप, आप किसी तरीके से उसे देख पाए, तो फ़र्स्ट से लेकर लास्ट रिकॉर्ड तक आपको दिखाई देगा। जब हम रिकॉर्ड को मॉडिफाई करेंगे तो हम ये बोलेंगे कि यूज़र से बोलेंगे कि आप मॉडिफाई करना चाहते हैं, डायरेक्टली आप इसको नहीं कर करना चाहिए आपको, क्योंकि रिकॉर्ड ही रिकॉर्ड ही सब कुछ है। और जैसे ही आप अगर यूज़र ने परमिशन दे दी, आपने रिकॉर्ड को मॉडिफाई किया तो आप नए रिकॉर्ड डाल सकते हैं। अब डिलीट करना है रिकॉर्ड को, तो जो रिकॉर्ड आपको डिलीट करना है, पहले तो सारे के सारे रिकॉर्ड जो डिलीट नहीं करने हैं उनको आपको टेम्परेरी में डाल देंगे, उस चीज को छोड़ के अपने आप वो चीज डिलीट हो जाएगी। फाइनली हम इस ओरिजिनल फ़ाइल को डिलीट कर देंगे, टेम्परेरी फ़ाइल जिसमें रखा है उसको छोड़ के उसको रिनेम कर देंगे। ध्यान देखिए दीजिएगा कि जो फ़ाइल हमने ओपन की है रीडिंग और राइटिंग के लिए, अगर वो फेल हो जाती है, क्योंकि इस केस में ये सर्टेनली फेल होने वाली है बिकॉज़ जो जो टाइम है फ़ाइल उस समय फ़ाइल एग्जिस्ट नहीं कर रही है रीडिंग राइटिंग के लिए। इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि इसको बाइनरी मोड में ओपन करिए, इंपेरेटिव हो जाता है। फ़ाइल को एक बार ओपन किया और एक बार क्लोज किया, जो लॉजिकल है। क्लियर स्क्रीन वगैरह ये कुछ functions है जो आप यूज कर सकते हैं। अब ये लिस्टिंग है पूरे प्रोग्राम की, मेन्यू ड्रिवन प्रोग्राम है, ये एलिमेंट्री डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का है। मैं इसमें बहुत जल्दी से इसको बनाने की कोशिश करूँगा। फाइल पॉइंटर ये हमने बना लिए, आपके सोर्स और टारगेट समझ लीजिए, यूजर से चॉइस वॉइस लेने के लिए कैरेक्टर बना लिए, ये आपका रिकॉर्ड हो गया। अब यहाँ पर हमने एक वेरिएबल दे दिया, एम्प्लॉय साइज दे दिया। आपने कहा कि इसको ओपन करिए और आरबी प्लस में, और लिखना है तो डब्ल्यू बी प्लस में, अगर ओपन नहीं हो पा रहा है तो बता दीजिए कि देखिए साहब ये ओपन नहीं हो पा रहा है। उसके बाद आपने यहाँ पर साइज ले लिया ई का, और आपने क्या किया, एक स्क्रीन में इस तरीके से बनाया जैसे गोटॉक्सी होता है, गो टू एक्स वाई इस पोजीशन पे जाएगा स्क्रीन के, थर्टी रो और टेन कॉलम पे। यहाँ पर एड रिकॉर्ड, ये लिस्टिंग आ जाएगी, list record, modify record, delete record, इस तरीके से आ जाएगा, एग्जिट आ जाएगा। यूजर से चॉइस पूछी जाएगी कि आपको बाहर निकलना कब है। अब हर एक चॉइस के हिसाब से जो यूजर देगा वो हम switch में लेंगे। अगर वन करता है इसका मतलब वो ऐड करना चाहता है रिकॉर्ड, इसका मतलब हमें एंड पे आना पड़ेगा, मतलब एंड पे मतलब उस जगह पे आना पड़ेगा जहां रिकॉर्ड डालना है, उसके लिए एफ सी करेंगे। एफ पी जीरो यानी सी एंड पे चले जाएंगे। यूजर से बोलेंगे आप येस करते रहिए, तब तक हम डेटा डालते रहेंगे, ऐड करते रहेंगे, आप नो करेंगे हम बाहर आ जाएंगे। तो हम यूजर से नेम, एज और बेसिक सैलरी ले लेंगे, वो हम यहाँ पर स्कैन अप कर लेंगे, एफ राइट कर देंगे इस वाले साइज में जो भी लिया हुआ है इस बफर में, और अगर यूजर नो करता है तो बाहर आ जाएंगे। अब यूजर कहता है कि नहीं हमको दूसरा काम करना है, ये अलग अलग चीज के लिए है, जैसे ऐड रिकॉर्ड का हो गया, अब लिस्ट रिकॉर्ड करना है, मॉडिफाई डिलीट करना है। तो लिस्ट रिकॉर्ड के लिए क्या करेंगे, केस टू में सबसे पहले तो रिवाइंड कर लेंगे, स्टार्टिंग में चले जाएंगे, एक एक करके रीड करेंगे और उसको प्रिंट कराएंगे। केस थ्री में यहाँ पर आपको जो तीसरा केस है वो है मॉडिफाई रिकॉर्ड। अब आपको मॉडिफाई करना है रिकॉर्ड, तो आप यूजर से बोलेंगे कि कौन सा मॉडिफाई करना है, उसका एम्प्लॉय नेम ले लेंगे। स्टार्टिंग में चले जाएंगे, एक एक करके रीड करेंगे, और जैसे ही हमारा एम्प्लॉय नेम ईएमपी नेम से मैच कर गया, तब उस कंडीशन में उस रिकॉर्ड का नाम, एज और ईबीएस जो आपको चेंज करना है वो आप नया देंगे, और वो जाके उस जगह पे उसको रख देगा। ये एफसी कोई काम करता है इधर से उधर, मतलब पूरे इसमें फ्लोट करता रहेगा जहां आपको ले जाना है। और उसके बाद इसको राइट करके आप ब्रेक कर लेंगे। फिर यूजर से बोलेंगे और करना है क्या, यूजर बोलेगा हाँ या ना, उस हिसाब से इसमें आगे बढ़ते रहेंगे या बाहर आ जाएंगे। फिर आपको डिलीट करना है, तो डिलीट करना है तो यूजर से मांगना पड़ेगा कि कौन सा डिलीट करना है, वो हमने इसमें ले लिया। हम ओपन करेंगे, रिवाइंड कर लेंगे, स्टार्टिंग से जाएंगे, एक एक करके रीड करेंगे, जहां वो नाम मैच कर जाएगा उस चीज को, उस चीज को जब नॉट इक्वल टू जीरो, हम यहाँ पर क्योंकि एफ पी एफ टी से लिया है, एफ सी से एफ पी से ले रहे हैं, एफ टी पे डाल रहे हैं। उसके बाद जो ओरिजिनल है उसको हम हटा देंगे, रिनेम कर देंगे टेम्परेरी डॉट डैट जो बनाया हुआ है इस फाइल को, जो ओरिजिनल नाम है। उसके बाद E M P dot dat करेंगे, और अगर बोलेंगे कि और रिकॉर्ड डिलीट करना है, यूजर से पूछते रहेंगे, बाहर आ जाएंगे। और कोई यूजर देता है बाहर तो हम वैसे भी बाहर निकल जाएंगे। तो ये प्रोग्राम जो है ये एक, एक तरीके से छोटा डेटाबेस का प्रोग्राम है जो beginners के लिए है। इसमें एफ ओपन यूज किया, एफ रीड, एफ राइट, ताकि हम रिकॉर्ड में इधर उधर जा सकें। एफ रीड रीड करता है जहां पर पॉइंटर पॉइंट कर रहा है, एफ राइट जहां पॉइंटर पॉइंट कर रहा है वहां वो लिख देगा। रिवाइंड फंक्शन जो था इसमें वो आपको बिल्कुल शुरुआत में ले जाएगा, कहीं भी किसी भी पोजीशन में हो रिवाइंड उसको आप रिवाइंड कर देगा। ऐसी एफ सीक है, एफ सीक क्या करता है, पूरे फाइल में आप किसी भी जगह पे यहाँ आना चाहते हैं, यहाँ आना चाहते हैं, यहाँ आना चाहते हैं, उस जगह आपको लेके जाएगा, यानी एक रिकॉर्ड से दूसरे रिकॉर्ड में जाने की ये सुविधा देता है। तो अगर हम मूव कर रहे हैं पॉइंटर को किसी प्रीवियस रिकॉर्ड में, अगर उसकी करंट पोजीशन पे है तो पिछले रिकॉर्ड पे, पिछले रिकॉर्ड पे जाना चाहते हैं, तो आप F E minus R E C size, जो भी उसका बफर का साइज होगा, मतलब एक इसका, जैसे ई का साइज है यहाँ पर, और seek underscore C U R, तो यहाँ पर जो माइनस आर ई सी साइज है ये मूव करेगा पॉइंटर को इस बाइट से इतना पीछे कर देगा करंट पोजीशन। ये जो चीज मैक्रो आप देख पा रहे हैं ये S T D I O dot में डिफाइन है। इसी तरीके से एफ सीक, अगर आप चाहते हैं कि जो पॉइंटर है वो लास्ट रिकॉर्ड के बाद में आपको रखना है, तो यहाँ पर एफ पी करिए, इसको जीरो कर दीजिए और सीक एंड कर दीजिए, सीक कर्सर की जगह सीक एंड कर दीजिए। तो ये जो आर ई सी साइज है या जीरो, ये केवल ऑफसेट है कहाँ आपको ले जाना है, लेकिन जो जो थर्ड आर्ग्यूमेंट आप देख रहे हैं seek end seek cursor seek set ये सारे रेफरेंस है कि पॉइंट जो ऑफसेट है वो पीछे जाना, आगे जाना, कहाँ जाना है। सीक एंड का मतलब यह है कि पॉइंटर को एंड ऑफ़ फ़ाइल में डालिए। सीक कर्सर का मतलब यह है कि मूव करिए पॉइंटर को जिस जो करंट पोजीशन है उसके हिसाब से। सीक सेट का मतलब है मूव करिए पॉइंटर को बिगिनिंग से, शुरुआत से। अब अगर आपको पता चल गया कि मेरा पॉइंटर कहाँ रखा है, मान लीजिए इस जगह पर रखा हुआ है, तो हम यूज़ कर सकते हैं एफ़ टेन। एफ़ क्या करता है, ये ये रिटर्न करता है पोजीशन किस किस डेटा टाइप में, लॉन्ग इंट में, जो ऑफसेट होगा शुरुआत से, कहाँ से, फ़ाइल की शुरुआत से आपको एफटेल बता देगा ये कहाँ पर है। तो जो रिटर्न करता है एफटेल वो हम एफसीक में यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एफसीक हम ऑलरेडी देख चुके हैं। एक एफटेल का एग्जांपल देता हूँ, एफटेल एफपी करिए, ये पोजीशन लीजिए, ये पोजीशन लॉन्ग इंट में आई हुई है आपके पास। अब अगर हम low level disk input output के बारे में बात करें, ध्यान रखिएगा लो लेवल डिस्क आउटपुट में, इनपुट आउटपुट में डेटा हम इंडिविजुअल कैरेक्टर या स्ट्रिंग या फॉर्मेटेड डेटा की तरह नहीं लिखते हैं। उसका एक ही तरीका है, बाइट्स में। मतलब अगर low level input out disk input output function की बात करें तो रीडिंग और राइटिंग बाइट्स के फॉर्म में होगी। तो और बफर, तो ये जो बफर हम ऑलरेडी यूज़ कर सक कर चुके हैं एफ राइट में, लेकिन एफ राइट को अगर ध्यान से देखें, और अभी जो मैं बात करने वाला हूँ, यहाँ पर हमको एक बफर सेटअप करना पड़ता है डेटा के लिए, और हमको अप्रोप्रिएट वैल्यू देनी पड़ती है राइटिंग और राइटिंग के पहले और राइटिंग के बाद। तो जो बफर है low level input output function में, वो प्रोग्राम का बहुत बड़ा पार्ट बन जाता है। जैसे high level in disk input output function में अगर देखें, उस हिसाब से आप यहाँ पर देखेंगे जो बफर है लो लेवल इनपुट आउटपुट में ये इंटीग्रल पार्ट हो जाता है प्रोग्राम का। Low level disk input output function, इसके कुछ फायदे हैं। पहली चीज तो ये है कि ये फंक्शन ऑपरेटिंग सिस्टम की चीज को यूज कर रहे हैं और एफिशिएंट है high level disk input output function से, और क्योंकि यहाँ पर कुछ कम लेयर्स हो जाती है रूटीन की जिसके थ्रू इसको पास होना पड़ता है, तो low level input output function ये ज्यादा तेज काम करते हैं हाई लेवल काउंटर पार्ट। तो अब एक काम करते हैं, ये चीज बात तो कर ली, लेकिन अभी ये low level input output function होते क्या है इसको देखा जाए। देखिए एक low level file copy program है, इसमें क्या करेंगे, लो लेवल है, हमको एक फ़ाइल से उठा के दूसरे कॉपी फ़ाइल में कॉपी करना है। ओके, तो वो पहले हमने जो भी यूज किया है उसमें हमने एफ गेट सी से एक एक कैरेक्टर लिखा, रीड किया और एफ पुट सी से लिख दिया। तो कैरेक्टर बाय कैरेक्टर बेसिस से अच्छा हम बाइट उठा लें और बाइट उठा मतलब एक चंक ऑफ बाइट या फिर ग्रुप ऑफ बाइट उठा के फिर लिख दें, राइट। तो उसको हमको बफर में रखना पड़ेगा। अब इसके कारण हमको बफर अपने आप मैनेज करना पड़ेगा, यानी हम लाइब्रेरी functions पर रिलाई करने लगेंगे। ओके, तो ये एक चीज मैं आपको बताता हूं कैसे इसको किया जाएगा। ये फाइल कॉपी प्रोग्राम है जिसमें हम कॉपी कर रहे हैं text dot com E X E file. हमने यहाँ पर F C N T L dot H किया, टाइप्स डॉट एच किया, या आपको सिस डायरेक्टरी में मिल जाएगा इस तरीके से सी के टी सी में, या जो जो भी आप कंपाइलर यूज कर रहे हैं वहां पर आपको मिलेगा, स्टैट डॉट एच मिल जाएगा। अब ये A R G C A R A R G V बताता है आर्ग्यूमेंट ये कमांड लाइन पे चलेगा, मतलब इस तरीके से सी कॉलन कुछ इस तरीके से आपका काली जो स्क्रीन आती है कमांड लाइन, उसमें यहाँ पर जो देंगे आप फाइल का नाम देंगे, यहाँ पर आप बताएँगे कितने आपके वेरिएबल आने वाले हैं काउंट, और यहाँ पर वेरिएबल लिखेंगे। तो ये सी जो है ये नंबर ऑफ काउंट दिखा रहा है ये वाला, और ए आर जी वी इसके बाद जो कंटेंट है, अगर ये तीन है तो ये तीन होनी चाहिए, ये चार है तो ये चार होनी चाहिए, दो है तो दो होनी चाहिए। तो हम बफर हमने शुरुआत की, सोर्स है हमारे पास टारगेट है, कुछ हमने इंटीजर वेरिएबल ले लिए, और हमने कहा सोर्स फ़ाइल का नाम डालिए। हमने गेट से सोर्स फ़ाइल ले लिया, इसको ओपन किया। देखिए, अब यहाँ पर ओपन कर रहे हैं इस सोर्स को रीड ओनली और बाइनरी फॉर्म में। इसके बाद हमने इन हैंडल अगर माइनस वन है, हमने कहा कि ये, क्योंकि इन, अब ये अब ये बात आ गई कि हम चीज़ों को लो लेवल पे ले जा रहे हैं। अगर माइनस वन है तो हम बाहर आ जाएँगे क्योंकि फ़ाइल खुल नहीं पा रही। फिर हम टारगेट फ़ाइल का नाम देंगे गेटस कर लेंगे टारगेट फ़ाइल का नाम, इसको ओपन कर देंगे टारगेट फ़ाइल को O create O binary O write only और उसके बाद आई राइट अगर यहाँ पर भी हैंडल नहीं आ पाता है माइनस वन तो हम बोलेंगे बाहर आ जाएगा। अब इसमें क्या करेंगे, देखिए कितने आसानी से हो जाएगा। इसको इनफाइनाइट लूप पे चलाएँगे रीड करते रहेंगे इस बफर 512 के हिसाब से रीड करते रहेंगे। और अगर वाकई में कुछ रीड कर दिया गया है तो इसको राइट कर देंगे आउट हैंडल में। इसी इसी बाइट के हिसाब से। और ब्रेक कर देंगे क्लोज कर देंगे इन हैंडल और आउट हैंडल डिक्लेयर कैसे कर रहे हैं बफर को? पहली चीज़ तो यह है कि हम कैरेक्टर बफर को इस तरीके C H A R buffer five twelve कर रहे हैं। ये जो बफर है जिसमें डेटा रीड करना है डिस्क से, जो हम रीड करेंगे वो यहाँ रखा जाएगा। और जो साइज़ है इसका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसी से एफिशिएंसी प्रोग्राम की डिसाइड होती है। और ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से ये जो बफर है कुछ साइज़ के वो एक ऑपरेटिंग सिस्टम अच्छे से डील करता है, कोई दूसरा दूसरे साइज़ को डील करता है। ओपन कैसे करेंगे फ़ाइल को? अब हमने फ़ाइल ओपन किया आपने। एक सोर्स फ़ाइल है, एक टारगेट फ़ाइल है। सोर्स से उठा के टारगेट में डालना है। तो जो high level input output disk अगर हम इसके फ़ंक्शन देखें तो फ़ाइल को हमको ओपन करना पड़ेगा बिफोर हम इसको एक्सेस कर सकें। इसके लिए हम क्या करेंगे ओपन ये सोर्स है। तो यहाँ पर जो फ़ाइल है, जो पहले भी हमने किया था कि हमको पहले ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कम्युनिकेशन करना पड़ेगा। तो हम सप्लाई करेंगे ओपन फ़ाइल नेम यहाँ पर देंगे और मोड बताएँगे हम जिस पे ओपन करना चाहते हैं। और जो पॉसिबल फ़ाइल ओपनिंग मोड है इसमें अपेंड का है, ये अपेंडिंग के लिए, ये नया फ़ाइल क्रिएट करेगा राइटिंग के लिए, ये आपका नया फ़ाइल रीडिंग रीड पर्पस के लिए ओनली ये क्रिएट करेगा फ़ाइल को रीडिंग और राइटिंग के लिए, ये फ़ाइल को क्रिएट करेगा राइटिंग के लिए, ये फ़ाइल को क्रिएट करेगा बाइनरी मोड के लिए और ये क्रिएट करेगा फ़ाइल को टेक्स्ट मोड के लिए। जो ओ फ्लैग आप देख पा रहे हैं, ये आपको इसलिए हमने ये फ़ाइल इंक्लूड की है F C N T L इसमें डिफाइंड इस फ़ाइल को आपको इंक्लूड करना पड़ेगा। जो S T D I O dot H S उसके पास low level disk input output के पूरे चीज़ें नहीं है। तो इसलिए हमारे पास देखिएगा ओ फ्लैग के साथ यूज़ किया गया है इसको। और इसको हम बिट वाइज ऑपरेटर ये यहाँ के इसके बारे में बात करेंगे, इससे हम जोड़ेंगे। ये जो है ना बिट वाइज और फंक, और फ़ंक्शन का काम करता है। दूसरा जो है वो ओपन हम दोबारा कर रहे हैं, लेकिन अब यहाँ टारगेट फ़ाइल दिया है। इसके ऑप्शंस कुछ इस प्रकार से है, क्योंकि टारगेट फ़ाइल एग्जिस्ट नहीं कर रही है, जब इसको हमने ओपन किया तो हमने यहाँ पर ओ क्रिएट दे दिया फ्लैग, क्योंकि हम चाहते हैं कि राइट करना फ़ाइल को और इससे रीड पहले नहीं, पहले राइट करेंगे। हमने इसलिए ओ डब्ल्यू आर ओनली किया और बाद में हम ओपन करना चाहते हैं फ़ाइल को बाइनरी मोड में, इसलिए हमने ओ बाइनरी कर दिया। इसलिए आप ये सब चीज़ें देख पा रहे हैं यहाँ पे। जो ओ क्रिएट फ्लैग हमने यूज़ किया, जब भी हम यूज़ करेंगे तो दूसरा जो आर्गुमेंट है, ये ओपन फ़ंक्शन में अपने आप हमको, हमें लाना पड़ेगा ताकि इंडिकेट कर सकें कि रीड या राइट स्टेटस होगा जब हम फ़ाइल क्रिएट करेंगे। इस आर्गुमेंट को हम कहते हैं परमिशन आर्गुमेंट। तो परमिशन आर्गुमेंट ये जो हम अभी आपने कोड में देखा, वह एस आई राइट हो सकता है, एस आई रीड हो सकता है। यानी कि इसमें रीडिंग, राइटिंग परमिटेड है, इसमें रीडिंग है, reading from the file is permitted. इसके लिए आपको टाइप्स डॉट एच और स्टैट डॉट एच ये इंक्लूड करना पड़ेगा F C N T L के साथ। तो इंटरेक्शन क्या कैसा होता है बफर और फ़ाइल के बीच में? जो स्टेटमेंट इस तरीके से देखेंगे, ये रीड करता है फ़ाइल को और जो बफर के हिसाब से रीड करेगा। तो इन हैंडल हमने बना दिया था, ये बफर है, ये 512 है, रीड किया। तो रीड में हमने तीन आर्ग्यूमेंट यूज किए। पहला आर्ग्यूमेंट जो है फ़ाइल हैंडल है, दूसरा जो है एड्रेस है बफर का, और तीसरा बता रहा है मैक्सिमम बाइट जो आपको रीड करनी है। जो रीड फ़ंक्शन है वो रिटर्न करता है कितने बाइट एक्चुअली रीड किए जाएँगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है क्योंकि ये जो बफर साइज़ है इस पे बेस्ड है और कितना हमको बफर भरना है या रखना है ये इससे डिसाइड होगा। इसलिए हमने इसको नंबर ऑफ़ वेरिएबल्स जो है ये खास तौर पे यहाँ पर बाइट्स के हिसाब से दिया है, इस बाइट्स में जो दिया है। अब कॉपी करना है फ़ाइल को तो हमको रीड और राइट ये दोनों फ़ंक्शन यूज़ करने पड़ेंगे while loop में। जो रीड फ़ंक्शन करता करता क्या है, वो रिटर्न करेगा नंबर बाइट जो हमने रीड की है, ये असाइन करेगा आपके बाइट्स को, बाइट्स हमने एक वेरिएबल लिया है वहाँ पे, ये इक्वल होगा 512 के एंड तक जाएँगे और जब बफर पार्शियली फुल होगा तब भी चलेगा ये। जो वेरिएबल बाइट है ये हम राइट को बताना चाह रहे हैं कि कितना हमको बाइट लिखना है, राइट। बफर बफर से उठा के टारगेट फ़ाइल में कितना लिखना है। ध्यान रखिएगा लार्ज बफर ये अगर हम यूज करते हैं तो ध्यान रखिएगा उसको हमको ग्लोबल बनाना पड़ेगा, अदरवाइज स्टैक ओवरफ्लो कर जाएगा। ये भी एक कॉन्सेप्ट है। जो इनपुट आउटपुट होता है विंडोज में अगर हम देखें तो इनपुट आउटपुट ये जैसे मैंने कहा लाइब्रेरी फ़ंक्शन यूज करती है सी कंपाइलर के जो टारगेटेड होता है स्पेसिफिक ओएस के लिए, लेकिन विंडो इसके अलावा बहुत सारी चीज देता है। यही नहीं, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज हमें मिलती है। तो हमारे पास क्या मैकेनिज्म है, अगर हम विंडो कंसोल के इनपुट आउटपुट फ़ंक्शन यूज करें या ना करें, लेकिन F print F, F scan F, F read, F write, S print F, ये बिल्कुल उसी तरीके से चलेगा। Though under Windows console input output functions are not used, still these functions would work exactly same under Windows as well. ये विंडोज़ में भी वैसे ही काम करेंगे। समराइज करते हैं हमने क्या देखा, फ़ाइल इनपुट आउटपुट हम परफॉर्म कर सकते हैं कैरेक्टर बाय कैरेक्टर बेसिस पे, यानी एक कैरेक्टर बाय कैरेक्टर बेसिस पे, या लाइन बाय लाइन बेसिस पे, या पूरा एक रिकॉर्ड लेके, या चंक भी ले सकते हैं। अलग अलग ऑपरेशन हम परफॉर्म कर सकते हैं फ़ाइल में, जैसे क्रिएट कर सकते हैं नए फ़ाइल को, ओपन कर सकते हैं एग्जिस्टिंग फ़ाइल को, रीड कर सकते हैं एक फ़ाइल से, राइट कर सकते हैं फ़ाइल में, और किसी स्पेसिफिक लोकेशन पे जा सकते हैं और क्लोज कर सकते हैं फ़ाइल को। फ़ाइल इनपुट आउटपुट हम ये बफर के साथ अगर यूज करें तो थोड़ा एफिशिएंसी बढ़ेगी। एक फ़ाइल टेक्स्ट फ़ाइल भी हो सकती है, बाइनरी फ़ाइल भी हो सकती है, ये डिपेंड करता है उसमें कंटेंट क्या है। लाइब्रेरी फ़ंक्शन जो स्लैश एन है वो कन्वर्ट होता है स्लैश आर स्लैश एन में, और रीड जब राइट करते हैं और जब रीड करते हैं तो इसमें यहाँ से यहाँ तक कन्वर्ट हो जाएगा। बहुत सारे लाइब्रेरी फ़ंक्शन हम कन्वर्ट कर हमारे पास हैं जिसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं नंबर को न्यूमेरिक स्ट्रिंग में, इससे पहले कि हम उसको फ़ाइल में लिख सकें, ताकि हम, और ये ध्यान रखिएगा कि ये थोड़ा सा डिस्क की स्पेस ज्यादा लिख सकता है। अब डिस्क की स्पेस ज्यादा लग रही है तो इसके लिए आप एफ रीड और एफ राइट का उपयोग कर सकते हैं। Low level file input output में जरा एक बफर मैनेजमेंट हमको खुद करना पड़ता है। तो ये बात हुई इस चैप्टर की जो है file input output in C. बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।